हरे कृष्णा जीवन खुशी और श्रीमत भगवत गीता आज का तीसरा जो अध्याय है एपिसोड है उस पर चर्चा करते हैं कल हमने चर्चा किया भगवान के अस्तित्व पे भगवान को कैसे जाने कैसे समझे प्रतेक्ष प्रमान क्या है अनुमान प्रमान क्या है शब्द प्रमान क्या है और शब्द प्रमान में हमने चर्चा किया शास्त्रों पे शास्त्र हमारी मा के समान है जो हमें पिता के दर्श हैं और शास्त्र किसी मनुष्य ने नहीं लिखे भगवान के द्वारा दिया गया मैन्वल है जिन्होंने स्रिष्टी बनाया कि स्रिष्टी में सुखी कैसे रहना है आनंद कैसे पराव्ट करना है हमने चर्चा किया श्रद्धा तो वेग्यानिकों ने रिसर्च किया उनको समझा अरे हाँ ये सत्य है इस पे हमने कल चर्चा किया भविश्यवानियों पे चर्चा किया और शास्त्र को एक मैनुवल के रूप में हमने घोशित किया इसके बाद हम जितना भी डिसकुशन करेंगे पूरा शास्तर के अनुसार करेंगे जो कि यहाँ पे हमने एस्टेब्लिश किया है कि शास्तर ही हमारे सुप्रीम अथॉरिटी है और कल किसी ने शास्तर पे ज़्यादा कुछ प्रश्ण नहीं पूझा तो उससे उमीद है सब लोग को श्रदा है कि शास्तर में जो दीआ है वो उचित है त्योंकि परश्ण ना पूझना मतलब या तो लोग सो गए या सुन रहे हैं और श्रदा हो गया उनकी परश्ण का प्लैटफर्म दिया है चैट में परश्ण डाल सकते हैं लेकिन प्रश्न उठता है कि इतने सारे शास्त्र क्यों बाइबल, कुरान, इत्यादी तो हैं ही, भगवत गीता है, श्रीमत भागवतम है, चार वेद हैं, 18 पुरान हैं, 108 उपनिशद हैं, और कभी-कभी हिंदू शास्त्रों में भी अलग-लग शास्त्रों में अलग-लग बा छोटा बच्चा उसे 2-5 नहीं समझेगा, दो में से 5 कैसे कम कर सकते हैं, 5 में से 2 तो कम कर सकते हैं, जब बच्चा पहली, दूसरी, तीसरी खशा में आता है, तो 5 में से 2 कम करना जानता है, लेकिन 2 में से 5 कम करना नहीं जानता, that is always a confusion, यह क्या है? भक्त बोल रहे हैं, कुछ आवाज नहीं आ रही हरे क्रिश्णा, सुबको आवाज क्लियर है क्या? Yes, अरे क्रिश्णा Okay, thank you तो छोटे बच्चे, देखिया है, 2-5 is something बट उसका अगला स्तर है, जब बच्चा बड़ा होता है, छटी साथ कक्षा में आता है, तो 2-5, दो में से 5 घड़ा सकते हैं, और minus 3 भी कोई चीज होती है, यह उसे जानने को मिलता है लेकिन जैसे जैसे बच्चा और आगे पढ़ाई करता है, तो ट्रिगनोमेटरी जैसे सबजेक्ट होते हैं, जहां साइन स्क्वेर ए, कॉस्क्वेर ए, टैन, एटसेक्टर, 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 यह सब बातों पर ग्यान बढ़ता है तो अलग-लग कंसेप्ट, एलफा, पीटा, थीटा, साइन, कॉस, एटसेक्टर, एटसेक्टर, इतियादी, इतियादी अभी छोटे बच्चे को अगर आब यह सब समझाएंगे, साइन और कॉस, समझ में नहीं आने वाला उसको तो अलग-लग लेवल हैं, उसको बोलेंगे 2-5 भी कुछ होता है, बोलें आप गलत हैं, 2-5 कुछ नहीं होता इसी प्रकार से कुछ शांस्त्र हैं, वो कुछ स्तर के लगों के लिए ही लिखे गए हैं, जो higher mathematics को नहीं समझ सकते इसी प्रकार से विश्व के विभिन धर्म हैं, चाए वो Christianity ले लो, Islam ले लो, या फिर Hinduism, Hindu धर्म ले लो Bible का विशेश प्रमुक लक्षे क्या है, भगवान को अपने हिरिदे से एवा मात्मा से प्रेम करो, love God with all your heart and soul ये उसका original purpose है, अभी आज अलगलग धर्मों में अलगलग purpose निकल आए हैं, लोगों ने उसको चाए वो Hindu धर्म हो, Muslim हो, Christian हो, लोगों ने अलगलग तरीके से उसको दूशित कर दिया है, लेकिन original purpose को मैं highlight कर रहा हूँ, कुरान, इसलाम का अर्थ है पूर्ण समर्पन, जो भी भगवान की वानी हैं, उसको समर्पन, भगवद गीता का जो आखरी शलोक भगवान बोलते हैं, लगभव आखरी कुछ शलोकों में, 18.66, अठरवाद याए, 66 नंबर शलोक, सर्व धर्मान परित्यज्य माम एकम शरनम ब्रज़, सभी कर्तव्यों को, जब भगवान धर्मशब्द का प्रयोग करते हैं, तो वो Christian, Islam या Hindu के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं, सभी कर्तव्यों को, धर्म की तुलना कर्तव्य से कर रहे हैं, सभी कर्तव्यों को मेरी सेवा में समर्पन करो, डिटेल्ड विशे है, कभी फिर चर्चा करेंगे, लकिन आए आपको मैं शॉट में बता रहा हैं, यह उसका सार है, तो देख लीजी ये तीनों के तीनों धर्म का ultimate conclusion सेम ही आ रहा है, और सब के जो मूल भूत सिधान्त हैं, जो basic principles हैं, वो क्या है, भगवान एक हैं, सब उन की संतान हैं, और हमें उनकी सेवा करना है, और मैंने आको कल भी बताया था, service to God, service to living entities, भगवान की सेवा, और यहां के प्राणियों की सेवा, जीवों की सेवा, मनुश्यों की सेवा, सभी धर्मों में ये सिखाते हैं, प्रेम सिखाते हैं, शमा भाव सिखाते हैं, लेकिन इसके बाद कुछ differences की बात करते हैं, दो प्रकार की dictionary होती है, एक छोटी small dictionary, pocket dictionary होती है, और एक Oxford dictionary है, जिसके बहुत सारे volume हो सकते हैं, detailed explanation हो सकता है, तो शांस्त्रों के अलग-लग स्तर होते हैं, किसी ने प्रश्ण ने पूछा अभी अभी चैट पे, इन सब धर्मों में से सबसे उत्तम कौन सा है, लेकिन यहाँ पे हम लिंडोरा पीटने या घोशना करने नहीं बैठे, उत्तम कौन सा है, छोटा कौन सा है, यहाँ पे हम analysis कर रहे हैं, visualization कर रहे हैं, और समझ रहे हैं कि किस प्रकार से विभाजन किया गया है, क्योंकि अगर मैं बोल दूँ कि यह धर्म बड़ा है, सपोज मैं बोलता हूँ हिंदू धर्म बड़ा है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि जितने भी लोग हिंदू हैं वो उत्तम हैं, ऐसा कहना उचित नहीं है, जैसे मैंने कल बता दिया, ना तो गीता बुरी है, ना कुरान बुरी है, ना बाइबल बुरी है, बुरा तो है, मनुष्य के हृदे में छुपा शैतान बुरा है, ना तो बाइबल बुरा है, ना तो कृष्चन बुरा है, ना तो मुस्लिम बुरा है, ना हिंदू बुरा है, ना सिख बुरा है, बुरा तो है मनुष्य की हृदे में बसा हुआ शैतान बुरा है, तो चाए वो शैतान क्रिश्चन के हृदे में हो, मुस्लिम के हृदे में हो, हिंदू के हृदे में हो, शैतान तो शैतान है, और कल मैंने बोला था, एक कमरे में शांस्त्र पड़ा नहीं है लेकिन अहंकार के भावना पे धर्म का विभाजन किया है लेकिन धर्म तो सबको बांधता है धर्म का मतलब हिंदू-Muslim- इसाई नहीं धर्म का मतलब है मनुष्य का मूल- स्वरूप द्धान्त जो है भगवान की और भगवान की संतान की सेवा भी धर्म में वो common दिया है, लेकिन कुछ किताबों में detail जादा दिया है, basic teaching सब में सेम हैं, सारे धर्म बोलते हैं, चोरी मत करो, सबसे प्रेम करो, शमा करो, सब भगवान की संतान है, लेकिन जो deeper knowledge है, वो सब में नहीं दिया, deeper knowledge क्या है, भगवान के नाम के बारे में, भगवान की सब लीलाओं के बारे में, भगवान की activities के बारे में, वो सब में नहीं दिया, मैं आपको प्रश्ण पूछता हूँ, अगर घर पे कोई, आपके पहली बार कोई घर पे आता है, आप जानते नहीं है, आप उसको अपने ड्राइंग रूम में बिठाएंगे, या कभी-कभी ड्राइंग रूम से भी आगे कुछ एक चोटा टेबल होता है, वहीं बिठाते लेकिन जो बहुत ही इंटिमेट आत्मियता जिसके साथ रहती है, बहुत क्लोज रिलेशन्शिप रहता है, उसको आप घर के हर कमरे में ले जाएंगे, शायद हर कबड खोल के भी दिखा देंगे, अपनी सारी फोटोस दिखाएंगे, अपने सारे कपड़े दिखाएंगे, अपने सारा, everything you might show, शायद उसको अपना ज्वेलरी दिखाएंगे, क्योंकि बहुत नजदीकी का रिष्टा है, very very important point here, बहुत नजदीकी का रिष्टा है. तो इसी प्रकार से सभी शास्त्र भगवान की लीलाओं को भगवान के ज्यान को पूरा खोल के नहीं बताते, नजदीकी कुछ संस्थाओं में सिखाया जाता है कि भगवान व्यक्ति नहीं है, भगवान निराकार भ्रम है, निर्गुन है, निराकार है. लेकिन ओरिजनल सत्य क्या है, भगवान का रूप भी है, लेकिन भगवान की तुलना एक रोश्नी से भी की गई है. क्यों? नोकि वो व्यक्ति के शरीर से, भगवान के व्यक्तित्व से बहुत तेज निकल रहा है, बहुत effulgence, तेजमे हैं, और जो रोशनी प्रकट हो रही है, वो रोशनी इतनी प्रगाड है, इतनी intense है, जो लोग भगवान के बहुत निकटिय भक्त नहीं रहते, भगवान से प्रेम नहीं करते, वो केवल रोशनी को ही देख सकते हैं, भगवान को नहीं समझ सकते हैं, जैसे किसी व्यक्तिके, हमने अल्यड़ी बता दिया, घर में अगर आए हैं, तो उसको ड्राइंग रूम में या एक्षबार के रूम में बिठाएंगे, अंदर की कमरे में नहीं लेके जाएंगे, लेकिन जो बहुत क्लोज है, जिसके उपर श्रद्धा है, ये मेरे साथ धोका नहीं करेगा, चोरी नहीं करेगा, मेरी पीठ में शुरा नहीं घोपकोपेगा, ऐसी श्रद्धा जब है, तो उसको आप सब कुछ दिखा देते हैं, तो इसे पकार से भगव चोरी मत करो, सबसे प्रेम करो, शान्ती बनाया रखो, लेकिन जब आप श्रीमत भागवत जैसे शास्तर पढ़ते हैं, देखिए सभी वेदों में भी गुईय ग्यान नहीं दिया, कोई बोलेगा कि मैं बाइबल और कुरान को छोटा बता रहा हूं, अरे बाइबल हो, कुर उसको समझने की शक्ति आ दिया, इसलिए वेराइटी है, तो हमने दो धारन दिया, एक मैथेमेटिक्स का और एक डिक्शनरी का, एक लोईर मैथेमेटिक्स है, एक हायर मैथेमेटिक्स, दोनों सही है, एक स्माल डिक्शनरी है, एक बिग डिक्शनरी, दोनों सही है, दोनों तो लिखा है, कहीं कहीं जगापे सीडी में जाएंगे, तो सीडी में नीचे जगापे भगवान की फोटो लगाते हैं, और लिखा होता है, यहाँ पे थूके नहीं, तो जैसा instruction दिया है, उससे समयगा है, यहाँ पे किस प्रकार के लोग रहते हैं, अगर instruction ही बहुत लो लेव हैन, लिखा है, no meat eating, क्यों? वहाँ पे लोग meat खाते हैं, लिखा है, no intoxication, क्यों? वहाँ पे लोग नशा करते हैं, लिकिस जहाँ पे लोग intoxication नहीं करतें, meat eating नहीं करतें, people are much more pure platform, they are much more purer, much more elevated, much consciousness is very high, ऐसे लोगों को for such people when the consciousness is very high चेतना भहुत उच सर पे है फिर उनको आप उच ग्यान दे सकते हैं, you can give higher knowledge till that time, नहीं, basic पे ही रखते हैं अरे पहले इतना तो ठीक कर very important आगे चलते हैं तो हमने बात किया विभिन धर्मों की और इसे लिए कुछ धर्म आपको भए के स्थर पे रखते हैं fear क्या स्थर पे रखते हैं fear के अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपको नरक में सढ़ना पड़ेगा लेकिन ये बहुत ही lower intellect, lower level है किसी किसे डरा के काम कराना जिससे मा अपने बच्चे को बोलती है if you will not do this I will beat you fear एक तरीका है लेकिन fear से अच्छा तरीका क्या है reward हमेशा डरा के रिष्टे को मत बनाओ reward अगर आप ये करेंगे तो मैं आपको ये इनाम दूँगा और reward से भी अच्छा तरीका है duty लेकिन कुछ लोग नौकरी से प्रेम करते है नौकरी करतवे के रूप में करते है नहीं नहीं सब कुछ अच्छे से करना चाहिए वो इतने पैसे के लिए नहीं करते है beauty के लिए तो और अच्छा हो जाता है और उससे भी higher है शुद प्रेम प्रेम की भावना से अगर बच्चा अपनी मा को हमेशा रोज सुबह पूछे आज मा तुम मुझे रोटी देगी ना कैसा लगे गा मा को अरे बच्चे को इतनी भी श्रद्दा नहीं है मैं रोटी दूँगी तो हम भी अगर भगवान के पास जाएं भगवान आप हमें सुखी रखेंगे ना खुवान बोलेंगे रे तु मेरी संता नो I want to keep you happy मेरी तो इच्छा है आपको सुख देने की आप ही दूर भाग रहे हैं मैशा मुझ से तो लेवल्स हैं अलग अलग तो अंत में हमारा conclusion सारांश किया है there is only one God we are all children of God and there is only one religion that is service sewa service to God and service to humanity at large एक भगवान है हम भगवान की संतान है और एकी धर्म है वो है सेवा selfless service निश्वार्थ सेवा एक फुटा वीडियो देखते हैं कैसे जब हम इस सिद्धानत को पकड़ते हैं सारी की सारी दुनिया एक छत के अंदर आ जाती है let us see that Hare Krishna उमीद है आपको इसका शीक्षा जो है समन में आई होगी क्या बोले यहां पर इतनी सारी जो women's team की जो players है उनके coach है शारुक खान और शारुक खान उनसे पुछते हैं आप कौन सी आपका introduction दीजी तो एक बोलती है मैं फलाने राज्य से हूँ मैं महाराष्टा से हूँ मैं पंजाब से हूँ मैं फलाने से हूँ शारुक खान बोलते हैं आपको बारत के लिए खेलना है और आप मन में धारन की हैं कि मैं माराष्ट्यन हूँ मैं पंजाबी हूँ मैं गुजराती हूँ मैं साउथ इंडियन हूँ तमिल से हूँ कैसे आप भारत के लिए खेल पाएंगे आप एक होई नहीं पाएंगे योगि आपने हृदे में अपने आपको विभाजन करके रखा वीच में एक विद्या नाम की लड़की थी उसने बोला विद्या शर्मा इंडिया शर्मा या पता नहीं कौन मैं हिंदू हूँ मैं मुस्लिम हूँ मैं क्रिश्चन हूँ और उस बाउंडरी में अपने आपको बांध लेते हैं या हम शीवजी वाले हैं हम कृष्ण वाले हैं हम गनेश वाले हैं हम ये फलाने हैं हम वो फलाने हैं वो फलाने हैं सारे भगवान बैट के भी रो रहे हैं, कितने मूर्ख लोग हैं ये लोग, कितने मूर्ख लोग हैं, कभी-कभी मैं देखता हूँ, शीव जी और कृष्ण के भक्त आपस में लड़ते हैं, शीव जी बड़े हैं, कृष्ण बड़े हैं, और अगर आप शास्तर पड़ेंगे, तो शीव जी और कृष्ट में इतना प्रेम हैं, वो हमेशा एक दुसरे को बड़ा बताने में लगे हैं राम शीव जी की पुजा कर रहे हैं, शिव राम की पुजा कर रहे हैं वो एक दुसरे को बड़ा बता रहे हैं और हम लोग लड़ रहे हैं हमारे श्रेष्ट हमारे श्रेष्ट इसलिए हमें धर्म से कोई मतलब नहीं है हमें अपने अहंकार से मतलब है हमारी ये problem हम अहंकार से एक संस्था से अपना नाता दोड लेते हैं और हम सोचते हैं हमारी संस्था सबसे बड़ी है संस्था के बड़े होने से कुछ फाइदा नहीं होने वाला फाइदा होने वाला है क्या हम लोगों ने शास्तर को अपने जीवन में उता रहा है so that's very important आए आगे चलते हैं थोड़ा अभी गुय शेत्र में प्रवेश कर रहे हैं श्रद्धा को बढ़ाना पड़ेगा याद रखिए दो दिन में हमने आपको अच्छे से समझाया शास्तर पे श्रद्धा क्यों रखनी हैं आत्मा के विज्ञान पे श्रद्धा क्यों रखनी हैं उम्मीद है हम अपनी चेत्ना को एक स्तर पे लाए हैं और अभी हमें बड़ा जंप लगाने लगे हैं अगले शेत्र में शास्तर भगवान के विश्र में क्या कहते हैं शास्तर कहते हैं भगवान श्री कृष्ण परम भगवान है सिधा घोषना कर दिया कोई शरम नहीं कोई जिजक नहीं कमान श्री कृष्णा इस गाट सुनते आगे कैसे क्योंकि हमने कल ही डिसकस कर लिया भगवान की परिभाशा क्या है ध्यान रखना मैं बोल रहा हूं इसलिए श्रेष्ट नहीं है शास्तर बोल रहे हैं इसलिए मैं बोल रहा हूं शास्तर बोल रहे हैं इसलिए हम इस बात पर पालन कर रहे हैं भगवान की परिभाशा डेफिनेशन पर कल चर्चा किया और हमने देखा definition क्या है सभी के स्रोत भगवान जो है source of everyone गीता में स्पष्ट गोशना की है भूमिरापो नलो वायू खम्मनो बुध्धि रेवच अहंकार इतियम में भिन्नप्रकृति रश्ट धा भगवान बोलते हैं आठ शक्तियों से जगत बना हुआ है भूमिर यानी मिट्टी देख रहे हैं आप जल अगनी वायू आकाश और इसके अलावा तीन और हैं मन बुध्धि अहंकार माइंड इंटेलिजेंस इगो कुछ भी देख लीजिए अपने शरीर को देख लीजिए अपने कमरे को देख लीजिए जा बैठे हैं आसपास जो वस्तुएं हैं वो सब इन आठ तत्वों से बनी है कुछ साइंटिस्ट लोग को बड़ा गर्व है कि हम पानी बना सकते हैं कैसे हाइडरोजन और अक्सीजन को मिक्स करके ह2O लेकिन उन लोगों से पूछो ये हाइडरोजन और अक्सीजन किस ने बनाया ये भी तो कहीं से आया तो रौ मैटीरल किसी भी चीज़ को बनाने के लिए जो रौ मैटीरल है वो कहां से आया भगवान बोल रहे हैं हर चीज का जो raw material है वो मैंने दिया है और श्री कृष्ण इसकी घोष्णा कर रहे है अहंकार इतियम में में मतलब मैं मैंने ये सब बनाया है जब श्री कृष्ण को अर्जुन ने प्रश्ण पूछा कुरुक शेतर की युद घूमी में अर्जुन ने पूछा कि आप बोल रहे हैं सभी स्रिष्टी के स्रोत हैं लोग मानेंगे नहीं ज़रा दिखाइए कुछ मैं तो आपको हमेशा मित्र मानता है हूँ अपना मैंने तो देखा है आप केवल मित्र हैं मेरे आप कैसे कह सकते हैं कि आप स्रोत हैं तो भगवान ने पूरा वीडियो शो दिखाया हो ज़ा पूरा विराठ रूप के दर्शन किये भगवान के रूप से कहीं शक्तिया निकल रही थी यहां तक की विष्णु भी श्री कृष्ण के अवतार है विष्णु के अवतार कृष्ण नहीं है, कृष्ण के अवतार विष्णु है ये सब बातों में आगे चलके कभी तो हम विशेश डिटेल में चर्चा करेंगे आज मैं एक ग्लिप्स दे रहा हूँ आपको, विशेय लंबा है हमने परिभाशा में देखा जिनके पास शड़ ऐश्वर्य पूर्ण मात्रा में है six opulences are there, वो भगवान अब इधन को देखिए, कितने सारे हिंदू लोग लक्षमी पूजन करते हैं दिवाली के दिन किसे भी पूजा करे या ना करे दिवाली पर लक्षमी पूजा करते हैं लक्षमी सबको चाहिए और ये भी बोला है कि लक्षमी बहुत चंचल है सबको मालू है अगर आज मैं पूचूँ कितने लोगों ने ये बात सुनी है लक्षमी चंचल है चैट में इम्मिडिटली ये CSS आना शुरू हो जाएगा बहुत लोगों ने सुन रखा है लक्षमी चंचल है और सुना ही नहीं है अनुभव भी किया है लक्षमी को ज़्यादा समय अपने पास रखना हो बहुत संबर्श करना पड़ता है लेकिन वो लक्षमी जी भगवान विश्नु के चरनों की सेवा कर रहे है और सेवा करते हुए इतने आनंद में है वो सेवा को छोड़ के नहीं जाती रावन का प्राबलम था उसको सीटा चाहिए थी राम के बिना जीवन में उसके सब पुरा जीवन नश्ट हो गया इसी तत्व के कारण हम लोग भी बहुत महनत करते हैं लक्षमी कमाने के लिए सीटा जो हैं लक्षमी है हमें लक्षमी चाहिए लेकिन भगतिक के तत्व को समझने का समय नहीं देखिए आज संडे है और मेरा अनुभव है संडे को हमारा अटेंडनस बहुत कम रहता है आदे सी ज़्यादा लोग सो रहे होते हैं या घुम रहे होते हैं हफते में इतना ठक गए होते हैं संडे को उनके पास समय नहीं है बाकी हफते बोलते हैं समय नहीं है और संडे को जो समय है उस दिन भी मनुरंजन में जा रहा है तो लक्षमी चाहिए लेकिन ग्यान विश्णु का कृष्ण का नहीं चाहिए लेकिन भगवान के चरणों की सेवा कर रही है इसलिए भगवान जहां पे रहते हैं उसका डिटेल वर्नन किया है मैं पहले ही बता चुका हूँ छोटी डिक्ष्णरी जो धर्म बेसिक ग्यान देते हैं उसमें ये सब ग्यान नहीं दिया वैसे आपको बता दूँ बाइबल और कुरान में भी ऐसे कहीं वाक्य है जहां पे ऐसा इंडिकेट किया है कि भगवान का रूप बहुत सुन्दर है एक जगा लिखा है भगवान का चहरा कमल के समान है एक जगा लिखा है भगवान एक बहुत सुन्दर musical instrument बजाते हैं लेगिन भागवत में clear वर्नन किया है कौन सा instrument बजाते हैं वेनु बासुरी flute वेनुम क्वनन्तम अरविंद दलायत आक्षम बरहा वतम समसितां बुदसुंदरांगम कंदर पकोटि कमनिय विशेश शोभम गोविंदमादि पुरिशम तमहम भजान देखिए हम लोग जगड़ा करते हैं ब्रह्मा जी बड़े हैं, शीवजी बड़े हैं, क्रिश्न बड़े हैं लेकिन ब्रह्मा जी और शीवजी अपने मुख से कहीं परार्थनाई लिख रहे हैं और शास्तर में आपको बताएंगे कि शीवजी के तत्व को कैसे समझना है और शीवजी का सम्मान कैसे करना है, उसकी चर्चा हम करेंगे धीरे-धीरे, लेकिन अभी हम शास्तरों से लॉजिकली समझ रहे हैं वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट वेनुम क्वनंत मरविंद दलाय ताक्षम भगवान वेनुम बजाते हैं उनके रूप का डिटेल वर्नन किया है उनके शीश पे मोरपंक धारन किये हुए है कंदर पकोटी कमनिय उनका सौंदर्र्य ऐसा है कि हजारों कामदेव भी फीके पड़ जाएंगे देखिए इस जगत में सधारन व्यक्ति कामदेव के शिकार में रहता है सुंदर्ता के प्रति घायल हो जाता है स्त्री पुरुष के प्रति पुरुष स्त्री के प्रति लेकिन भगवान की सुन्दरता हजारों कामदेव से बढ़के है कामदेव घायल हो जाते है इसका detailed verman किया है कुछ शास्त्रों में एक line दिया है कुछ शास्त्रों में detail दिया है तो धन भी है, बल भी है ये जब बताया गया भगवान श्री कृष्ण अपने बाए हाथ की छोटी उंगली पे साथ दिन, साथ रात तक लगातार गोवर्धन परवत भारन किये आज अगर आप रिंदावन जाएंगे तो गोवर्धन परवत 21 किलोमेटर की परिक्रमा है लेकिन 5000 साल पहले गोवर्धन परवत बहुत बड़ा था दीरे-दीरे समय से वो प्रित्वी में घस्ता जा रहा है गिरी राज्जी की साइस छोटा हो गया लेकिन इतने बड़े परवत को श्री भग्रिष्ण ने उठाया और दिखा दिया कि मुझे किसी जिम में जाके बॉडी बिल्डिंग करने की जरूरत नहीं पड़ी भायात की छोटी इंगली में देखे कुछ योगी होते हैं तपस्वी होते हैं वो भी ऐसी कुछ सिध्धी कर सकते हैं लेकिन श्री कृष्ण ने ना तो योगसाधना करी ना तो कोई प्रैक्टिस किया ना तो कोई बॉडी बिल्डिंग किया जिम में गए सेवन डेज इस प्रकार से शक्ती का प्रदर्शन किया साउंदर्य हमने अल्रेड़ी बता दिया साउंदर्य कैसा है आलोल चंद्रकल सदवन माल्य वंसी रतनांगदं प्रणय केली कलाविलासं शामं त्रिभंगल लितं नियत प्रकाशं गुविंदमाधि पुर्शं तमहं भजां देखिए जितने श्रुक बोल रहा हूं ये भगवान गीता में नहीं बोले हैं ये भगवान ये भगवान गीता में नहीं बोले हैं ये प्रशंसा भ्रम्मा और शेवजी जैसे personalities ने की है प्लीज अंडिस ब्रफुली भगवान के सौंदर्य का व्याक्खा कर रहे हैं और बता रहे हैं कि ये सौंदर्य कैसा है unlimited भगवान का सौंदर्य ऐसा था जब विरिंदावन में जाते थे तो यमुना नदी जो बह रही है वो रुक जाती थी जो चट्टान रुकी हुई है भगवान के सपर से पिगल जाया करती थी जितने पशु घूम रहे हैं वहाँ पे मोर हैं पक्षी इतियादी हैं वो सब पत्थर की तरह स्थब्द हो जाते थे तो जो हिलने डुलने वाली चीज़े हैं वो स्थब्द हो गई और जो पत्थर की तरह स्थब्द हैं वो बहने लगे ये भगवान के सौंदर्रे का प्रभाव था पत्थर क्यों बहने लगा है वो प्रेम से पिगल गया नदिया क्यों रुक गई योगि वो भगवान के सौंदर्रे को देखने के लिए स्थब्द हो गई एक भी मुमेंट मिस नहीं करना चाहती थी और कुछ भक्तों ने भरमा जी को बहुत ताने मारे हैं बोले भरमा जी आपने सृष्टी का निर्मान गलत किया नहीं कि सृष्टी में आपने ये दो आखे बना दी जो हर समय जपकती रहती हैं पलक जपकती रहती हैं और जपकने की वज़ासे हम श्री कृष्ण को कॉंटिनियूस नहीं देख पाते हैं ऐसी सुंदर्ता श्री कृष्ण की है ऐसे व्यक्ति को भगवान बोलते हैं हर संस्था में एक कॉमन मैनुवल जो माना जाता है भगवान गीता एक व्यक्ति बोल रहते हैं हम आपकी इस कौम की गीता नहीं पड़ेंगे मैंने बोला गीता परेस की गीता लेया और शलोक तो वही है 700 शलोक ग्यान तो वही है एक मैनुवल और दूसरा मेडिकल साइंस कभी-कभी आउट्डेटिड हो जाती है कम्प्यूटर्स आउट्डेटिड हो जाते है फोन्स अर थोड़े समय में आईफोन का नया मॉडल निकलाता है तो ऐसे नया-नया हर चीज आउट्डेटिड होती है बुक्स का गियान आउट्डेटिड होता है रिसर्च होती रहती है गीता के 700 शलोग 1000 साल पहले भी वैलिड थे आज भी वैलिड है जिन दिनों में कंप्यूटर्स नहीं थे गाडिया नहीं थी तब भी लोग गीता पढ़के ही आनद पराप करते थे और आज गाडियां हैं कंप्यूटर्स हैं टेक्नलोजी इतनी एडवांस्ड हैं स्काइस्क्रेपर बिलिडिंग्स हैं फिर भी शानति गीता से ही मिलती है गीता से ही जीवन का डारेक्शन मिलता है इसे बोलते हैं ग्यानी व्यक्ति परसिधी फेम एक जगा शास्त्र में लिखा है, एक दिन भगवान कृष्ण द्वारका में विराजबान थे, उनसे इंद्र मिलने आए, भ्रम्मा जी मिलने आए, शीव जी मिलने आए, वरुन मिलने आए, एक समय तो इतने सारे देवता आ गए, भगवान के यहां पे बाहर बोर लगा दिय गया, sorry, too busy now, व्यस्त है आज भूत, अच्छा, अगर कोई कृष्ण को भगवान नहीं मानता, लेकिन भगवान का एक concept ही देखिया, हर कोई, किसी ना किसी रूप में भगवान मान के सेवा करने लगता है, यह भगवान का concept कितना प्रसिद्ध है, और शी कृष्ण की प्रसि रहते हैं कभी-कभी, लेकिन अगर आप स्वर्द्ध लोग, इत्यादी लोकों में जाएंगे, तो वहाँ पे सबको clear मालूम है, भगवान कौन है, श्री कृष्ण, किसी ने भी शास्त्र पढ़ा है, वो धोका नहीं खाएगा, problem वो लो करते हैं, जो तथा कथित अपने कु मैं वो हूँ, फलाना हूँ, वो सब बोलने के बाद देखी कृष्ण क्या कर रहे हैं, कृष्ण अर्जुन के रत के उपर एक सार्थी के रूप में विराजमान है, आपको बता दू, जब तक कृष्ण के बारे में अर्जुन ने नहीं पूछा, कृष्ण ने अपना मुख नहीं खोला, अपनी परशंसा या अपने बारे में ग्यान नहीं दिया, कृष्ण एक ड्राइवर बने थे, एक मित्र बनके बैठे थे, कुछ बताई नहीं रहे थे, वो कौन है, और रत में ड्राइवर के साथ कैसा वहवार किया जाता है, ऐसा कहा जाता है कि जो मेन यात्र यहां पर अरजुन है, योद्धा है, इतनी आवाज होती है कुरुक शेतर में, उदर अगर बोलना हो लेफ्ट जाना है, राइट जाना है, तो बोलना बड़ा मुश्किल होता है, कैसे बोलेंगे राइट जाना है, लेफ्ट जाना है, लेकिन जब राइट जाना हो तो मित्र के रूप में प्रकट हुए हैं बोले तुम मुझे मित्र की तरह ही वहवार कर मुझे अच्छा लगता है इस प्रकार से ड्राइवर से वहवार हो रहा है और भगवान इतने नम्र है जब अरजुन कन्फ्यूज हो गए जैसे यहां पे काफी सारे प्रशन आ रहे हैं प् अथा तो भлам जिग्यासा तब वो जिग्यासा करता है मैं थक गया थक गया थक गया थक गया या थक गई थक कई बहुत थक गई तब भगवान से पूछते हैं प्लीस चल मे Character of Life तो confusion जीवन में बहुत सारे रास्ते खोल देता है तो इसे बोलते हैं वैराग्य भगवान को थोड़ा भी गमंड नहीं अपने बड़े होने का बहुत नमर हैं कृष्ण तो बहुत ही नमर है तो जो व्यक्ति के पास सब कुछ हो जाए फिर भी उससे वैराग्य हो उनमें ऐसे व्यक्ति को भगवान बोलते हैं लेश्य मात्र भी अहंकार नहीं आई एक छोटा वीडियो देखते हैं लोगों से भरी हुई बस थी और वहां कंड़क्टर को एक बटवा मिलाया बटवे को चेक हिया तो उसमें 500 रुपे थे और एक क्रिशना की फोटो थी उन्होंने बस में चलाते हुए पूछा कि किसी का बटवा गुम हुआ है क्या इतने में एक बूड़े चाचा चलाया और उन्होंने कहा कि मेरा गुम हुआ है खंड़क्टर ने पूछा अच्छा अपका बटवा है कैसे मानलू इसमें क्या क्या है चाचा ने कहा कि देखो बीटा पैसे कितने थी ये तो ठीक से याद नहीं है लेकिन इसमें मेरी क्रिशना की फोटो जरूर से कंडक्टर ने कहा कि ये फोटो तो किसी के वे बटुवे में वो सकती है आपका है केसे मानलो और बताओ चाचाने हसते हुए कहा देखो बेटा जब मुझे समझ आई थी सेविंग क्या होता है पैसे क्या होते है तब मेरे पिता जी ने मुझे बच्पन में ये बटुवा गिफ्ट दिया था सालों पहले इस क्रिशना की फोटो के साथ मुझे उस समय पर मेरे माता पिता ही सब कुछ लगते थे लगता था कि मेरा पूरा जीवन उनके इर्दगिर्द गूमता है और इसलिए उनकी फोटो क्रिशना की फोटो के उपर रख दी थी मैंने धीरे धीरे बड़ा हुआ बहुत कुछ हासल करने लगा था तो मुझे लगता कि मैं अपने आपके लिए सबसे इंपॉर्टन इंजान हूँ और दिखने में भी मुझे लगता कि मैं अपने माबाप से जाधा सुन्दर हूँ तो मैंने मेरी फोटो रख दी उनकी फोटो के उपर फिर आगे चलके कॉलेज खतम की नौकरी लगी एक लड़की पसंद आये जैसे प्यार हुआ और शादी भी हुआ फिर माबाप की फोटो के उपर उस लड़की की फोटो रख दी बराबर मेरे साथ जब मेरा बेटा आया इस दुनिया में तो मेरी दुनिया बदल चुकी थी मेरे पलपल का साथ ही बन चुका था तो बेटे की फोटो रखी अपनी वाइफ की फोटो के साथ लेकिन वो फोटो वाली जगह में स्पेस कम थी तो माबाब की फोटो बटवे से निकाल दी और विदी का विधान देखो उसी के साथ माता पिता भी दुनिया से चले गए समय ने अपना कर्तब दिखाया और पतनी भी चल बसी बेटा जो था उसकी भी नौकरी लगी थी उसका घर परिवार था उसे घर छोटा लगने लगा था तो अपने परिवार के साथ और कहीं रहने चले गया मुझे याद है पिछले हफते मुझे चोट आई थी सीडियों पर से गिर पड़ा था बहुत दर्द में था मेरे बेटे से कहा था बेटा मेरे साथ रहने आओगे कुछ दिन बहुत दर्द में हूँ उसे फोन पर कहा था पापा बी स्ट्रॉंग आपको अपना खयाल रखना पड़ेगा मेरा भी घर है परिवार है काम है मुझे ये सारी चीजे भी तो देखनी है जैसे ही बेटे ने फोन रखा चाचा का दिल तूट चुका था उन्होंने कहा कि बटवे को खोल कर मैंने अपने बेटी की फोटो निकाली और कृष्णा की फोटो की नीचे रख दी और उस दिन एसास हुआ किस दुनिया में जितने भी संबंध थे सारे किसी न किसी मतलब से थे आहे और गए और एकी संबंध था मेरे उपरवाले से मेरे कृष्णा से जो अटूट रहा जो बिल्कुल भी नहीं बदला अर्थात आपके बटूए में क्या है वो आपकी प्रायॉरिटी को बताता है दर्शाता है जिन्दगी में किसी न किसी चीज़ को हसल करने की अंधी दौड में लगे हुए है आज बैटकर अपने बटूए को जरूर से साफ करें आज की सचाए कि रोने से किसी को पाया नहीं जा सकता खोने से किसी को भुलाया नहीं जा सकता और ये भी कि वक्त हर किसी को मिलता है जिन्दगी बदलने के लिए लेकिन जिन्दगी नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए कृपिया इन लाइन्स को अच्छे से देख लीजिए नोट कर लीजिए चाहिए तो फोटो निकाल लीजिए इसका खोने से किसी को पाया नहीं जा सकता सॉरी, रोने से किसी को पाया नहीं जा सकता खोने से किसी को भुलाया नहीं जा सकता वक्त हर किसी को मिलता है जिन्दगी बदलने का और 11, 12 और 13 सेप्टमबर आपको दी गई है जिन्दगी बदलने के लिए ये तीन दिन का कोर्स दिया गया है जिन लोगों ने कभी अटेंड नहीं किया जिन्दगी बदलने के लिए लेकिन आगे लिखा है लेकिन जिन्दगी नहीं मिलती वक्त बदलने के लिए एक बार वक्त कुजर गया बहुत मुश्किल हो जाता है Make use of it समय का सही सदू उपयोग करिये भगवान से प्राथना कीजे कि हमें शक्ती दें ये सब ग्यान को अपने जीवन में उतारने के लिए Let's go ahead अभी हमारी श्रद्धा को टेस्ट करने वाला सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है तो बाकी देवताओं का क्या गनेश जी हैं, शिव जी हैं, भारवती जी हैं, दुर्गा जी हैं, अन्य देवता गन देखिए कहीं भी कार्याले में बहुत सारे मैनेजर्स हितियादी होते हैं sales manager है, finance है, marketing है, purchase है, admin है, R&D है, security है, regional है लेकिन कोई भी बड़ा company में एक CEO होते हैं, मुख्यकार्यपालक अधिकारी हम यहाँ देखते हैं, ब्रह्मांड के व्यवस्थापन में इंद्र वर्शास का department संभालते हैं कोई भी चीज logic से देखिए, अगर आज तक आपने ये सब बाते नहीं सुनी, तो घबराइए मत, इसके उपर मैं आपको एक अच्छा एक बात बताऊँगा एक व्यक्ति एक टेक्सी में जा रहा था, लंबा सफर था, एक जगा पे मोड आ गया, जैसे ही मोड आ गया, मोड आने वाला था, तो टेक्सी के जो यात्री थे, उनकी इच्छा होई कि ड्राइवर को बोलने को जरा लेफ्ट मुड जा या राइट मुड जा, तो जहां मु बढ़ाा, ड्राइवर गाड़ी फुरा इदे उधर, लेफ्ट, राइट, लेफ्ट, राइट, लेफ्ट, राइट, जथ्शु, जगा ंट, एसा करके पेड में ठोक डिया, या थी बुला, तुम ड्राइवर है, पाउगल है, क्या शराप्य परावलम है तुमारी, ऐसे क्य गाट चाता है वो चलाता था तो मेरे को अनुभवी नहीं है पीछे से कोई हाथ लगा के बोल दे राइट या लेफ्ट हमेशा मुर्दों को लेके जाता हूँ आज जब हाथ लगाया तो मैं डर गया कोई किसी को कोई भूत प्रेत आ गया किया बहुती इंटरस्टिंग है देखिए व्यक्ति इतना डर गया कि उसका अभी तक अनुभव क्या है मुर्दों को ड्राइव करने का पहली बार वो व्यक्ति किसी लिविंग व्यक्ति को लेके जा रहा है ऐसे ही हम लोगों ने भी बहुत सारी बाते सुनी हुई है भगवान कौन है देवताओं का स्तर क्या है परश्ण पूछी अपने आप से प्रमानिक स्तरोत से सुनी है क्या प्रमानिक अथोरिटी से सुनी है क्या कहां से सुनाया ये ग्यान और अगर बहुत सारे विचार हिर्दे में या मन में भरे पड़े हैं उनकी स्थिति कैसी है जैसे वो वेक्ति जो मुर्दे उठा को मिलता है आज हम सीख रहे हैं कि ब्रह्मांड के व्यवस्थापन में इंद्र जो हैं वर्षा को संभालते हैं वर्षा का डिपार्टमेंट संभालते हैं आगे चलते हैं सूर्यदेव प्रकाश का डिपार्टमेंट संभालते हैं और ब्रह्माजी स्वयम इस बात की घोशना बड़े ही अच्छे तरीके से अपने शास्त्रों में करते हैं एक बड़ा सुन्दर शुलोग ब्रह्मा जी लिखते हैं यचक्षुरेश सविता सकल ग्रहानाम राजा समस्त सुरमूर्ति रशेश तेज यस्या गया ब्रह्मित संभृत काल चक्रो गोविन्दमादि पुर्शम तमहं भजामी गोविन्दमादि पुर्शम तमहं भजामी तो यहाँ पे अब देखिए अलग-अलग देवताओं के बारे में बताया है अगनी के देवता जल के देवता वरुन है आगे देखेंगे चंदर वनस्पति के देवता जो सबजियां विगारा पोशन होता है उनका प्लांट्स का चंदर उनके देवता है वायू जो हवा के देवता है लक्षमी देवी धन की देवी है खजान्ची कुवेर है देवताओं की दुर्गा देवी पूरे विश्व की रक्षक है और जो असुर हैं उनका नाश करने वाली है सेनापती कार्तिक्या है शीक्षा देने वाली सरस्वती माता है या मराज सबको मालूम है इंक्रशन देने की जरूरत नहीं है लेकिन इन सब के पीछे CEO दिया है श्री कृष्ण कृष्ण सब को डिपार्टमेंट दे देते हैं और देखिए खुद क्या कर रहे हैं एक विदेश के व्यक्ती जर्मन व्यक्ती भारत में आए देखा भारत में इतने सारे भगवान फिर खुदी सोचे मैं विचार करता हूँ कौन एक्चुली भगवान है तो ब्रह्मा जी साधना कर रहे हैं शीव जी का फोटो देखेंगे तो दियान लगाए हुए है दुरुगा जी को देखेंगे तो वो त्रिशूल हतियार पकड़ी है विष्ण को देखेंगे वो भी हतियार पकड़े है जो वो कृष्ण को देखे तो बोली कि अवल ये मजा कर रहे है बासुरी बजा रहे हैं नाच रहे है बोली टॉपमोस परसन इंजॉय करता है वो कोई काम में व्यस्त टेंशन में नहीं रहता कृष्ण भगवान होगी लेकिं यहां पर यह जानना जरूरी है कि इसका मतलब यह नहीं कि हम सबका अपमान करते हैं यह सम्माहान शक्तियां हैं सबका सम्मान करना चाहिए लेकिन साथी साथ अध्यात्मिक प्रगती किस मार्ग से होगी वो जानना जरूरी है इसलिए हम श्री कृष्ण की सेवा कर रहे हैं अध्यात्मिक प्रगति के लिए यहां तक की भागवत में घोशना की है कोई भी इच्छा हो, अत्यधिक इच्छाए हो, बहुत इच्छाए हो मोख्ष की इच्छा हो अगर किसी देवता के पास नहीं जाएंगे, समय की कमी है सिरफ श्री कृष्ण के पास चले जाओ भावतिक और आध्यात्मिक दोनों तरह से संपन हो जाओगे 33 करोर देवता बोलते हैं किस-किस के पास जाएंगे हम लोग अगर पहले से कुछ देवताओं की पुजा कर रहे हैं, करते रहिए लेकिन समझ जाएए, हमारे जो मेन इष्टदेव जो अध्यात्मिक प्रगती, जन्ममृत्यू से मुक्ती देने वाले हैं वो है साक्षाट श्री कृष्ण भगवान इसलिए बहुती स्पष्ट ये श्लोक आता है इश्वर पर्मकृष्ण सच्चिदानंद विग्रह भर्मा जी बोल रहे हैं भर्मा जी बोलते हैं ये नहीं सोच रहे हैं कि बाकी लोग का अपराध हो जाएगा स्पष्ट बोल रहे हैं इश्वर पर्मकृष्ण सच्चिदानंद विग्रह पूरी स्रिष्टी के कारण कोन है भगवान श्री कृष्ण और यहां तक भागवत में एक और बड़ा सुन्दर श्लोक आता है वो श्लोक क्या है भगवान के श्लोक बोलता हूं पहले वो ने पेड़ को पानी देना है जड़ में पानी देदो एक एक तहनी को पानी देखे कोई फाइदा नी जड़ को पानी देदो पूरे पेड़ को मिल जाए अगर आपके पास समय है अभी तक आप नास्ति करें हैं कुछ किसी की सेवा नहीं करी श्री कृष्ण की सेवा कर दो सभी सेवा संपन हो जाएगी श्री कृष्ण जो है सभी देवी देवताओं की जड़ है, सुरोत है मैं नहीं कह रहा हरे कृष्णा संस्ता नहीं कह रही इसको नहीं कह रहा शास्त्र बोल रहे हैं वो शास्त्र जो पूरे मानव समाज के लिए मैनवल है जो भ्रमाजी, साक्षाज, शिवजी, जो topmost authorities ने स्वयम दिये हैं, कृपया इस बात को समझ लीजिए बाकि सब बहुर भी शास्त्र हैं, अलग-लग लेवल के लोगों के लिए, लेकिन अभी हम आपको लेके जा रहे हैं एक अंतिम्स्तर PhD लेवल पे जड़ को पानी दीजी, क्यों अभी तक दुखी हैं, क्यों अभी तक परिशान है जीवन में, इतनी सब पूजाएं कर लिए, इतना सब आश्रे ले लिया, आपने जड़ को अच्छे से पानी नहीं दिया यहां हमारा समाप्त होता है भगवान का टॉपिक, भगवान कौन है, भगवान का स्थित्व क्या है, श्री कृष्ण साक्षाद भगवान है, अब बात करते हैं हमारे जीवन की, अच्छे लोगों के साथ बुरा क्यों होता है, कल काफी लोग यह परश्ण पूछ रहे थे, अच्छे लोगों के साथ बुरा क्यों होता है, बहुत ही इंटरस्ट पैदा करने वाला प्रश्ण है, आई आपको सिधा एक वीडियो दिखाते हैं, देखिए ये वीडियो, दिल्ली में रहने वाला 21 साल का आकाश, सड़क पर हुई एक मामूली घटना में, उस पर जान लेवा हमला हुआ, अपने जवान बेटे को इस तरह से अचानक हो देने की इस घटना से, माबाप अब तक समझवता नहीं कर पाए हैं, रोजगार के सिलसले में आठ साल तक अपने परिवार से दूर रहे आकाश के पिता, हाल ही में दिल्ली लोटे थे, अब अपने बच्चों और परिवार के साथ रहना चाहते थे, उनके सपने को कुछ लोगों ने क्यूं इस बरबरता के साथ कुचल दिया, इस सवाल का जवाब, वे आज भी तलाश रहे हैं, मेंदर जी, और आदना जी, मैं समझ सकता हूँ कि ये कितना मुश्किल होगा आपके लिए, इसके बारे में बात करना, मेंदर जी, आज आज आपके परिवार में कौन-कौन है? मेरी दो बेटी है, एक छोटा नड़का है, आप आठ साल जब नहीं थे, में बार ही माचल चला गया था, आठ साल दस अलवा मेहनत की, उस मेहनत से मैंने अपना घर खड़ा किया, उसी मेहनत से, मैंने अपने बेटे के लिए प्रिंटिंग मशीन ली, तो मशीन लिये हुए हमें करीब दो महीने ही हुए थे, काम हमारा चल पड़ा था, तो एक दम यह अचा रख, वहें पेपर शोब है, मेरा बिटा टूईलर पे पेपर खरीदने गया था, पेपर लेकर जैसे ही निकला, तो एक टी पॉइंट था, वहां से तेजी से बाइक, बाइकर्स आ रहे थे, तो हलका सा मौमली से अटच हुआ था, उन लोगों ने नियू बाइक ली थी, तो वो बाइक वाले जो है, एक तो उसका लड़का था, एक वो उसका फादर था, उन दोनों को पता नहीं, अपनी शायद नहीं बाइक अच्छी लग रही थी, मेरा बेट अच्छा नहीं लगा, तो उन लोगों ने जो है, मेरे बेटे उपकड़के, उसके सिर पे जो हैलमेट पे हैलमेट, हैलमेट पे हैलमेट, और बातरूम की जगा लाते, और हाड पे, और उसका जो फादर था, वो कहता, मार में देख लूँगा, जो होगा, मार में देख लूँगा, वहाँ के लोग बताते हैं ऐसा, क्योंकि कुछ ही दूरी पे एक पेपर होगा, जो पेपर लेने गया था, उनका जो लड़का था, वो मेरे पास दोड़ा दोड़ा आया है, उसने का, भाईया जी, आकास का जगड़ा हो गया है, मैं दोड़ा दोड़ा जब गया, वहाँ जाके देखा, तो मेरा बेटा मा नहीं था, तो पलीश वालों से मैंने पूछा, हाँ साथ क्या हुआ या, तो उन्हों नहीं का, जी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, आपके बेटे को खरूच भी नहीं आई है, बट हमने ऑस्पिटल पहुचा दिया है, तो महा मैं पहुचा तो महा जब पहुचा तो, सी डेथ, इतनी सी देर में, मेरा बेटा, दुनिया हमें नहीं रहा, विश्वास ही नहीं होता था लेकिन, बेटे को देखके, कि हुआ क्या अचानक, ना मेरा बेटा कभी किसी से जगडा करता है, ना कभी किसी को गाली दी है, शांत सुभाव का था हूँ, बिलकु शांत सुभाव का था, फिर उसके बाद क्या करते हैं, अपने आपको संभाला के, भाई, और भी मेरी दो बेटिया हैं, उनके लिए भी ये करना है कुछ का कुछ, तिल्ली में रहने वाला 21 साल का आकाश हरे कृष्णा, जब भी मैं ये वीडियो देखता हूँ, मुझे भी देखके बहुत दुख होता है, जो उनकी घटना घटी उनके जीवन में, उनका पुत्र बड़ी मेहनत से बड़ा किया, प्रिंटिंग प्रेस खरीदा, लेकि छोटी सी बात पर किसी ने उसको मार डाला, या उसकी मृत्यू हो गई, बहुत दुख होता है सुनके, और प्रश्ण आता है क्यों, ऐसा क्या किया मैंने, तो कि जब वो अपना जीवन देख रहा है, तो देख रहा है कि मेरी जीवन मैंने इतना बुरा किसी के साथ नहीं किया, जो इतना बुरा हो गया मेरे साथ, नैचरली ना, बहुत सारे प्रश्ण एक्सपेक्टेशन के उपर आ रहे हैं, मैं एक अलग सेशन करने वाला है एक्सपेक्टेशन पर, लेकिन आज मैं छोटे-छोटे सूतर बता रहा हूँ, एक हमें एक्सपेक्टेशन रहती है, मैंने क्या बुरा किया, जो इतना बुरा मेरे साथ हो रहा है, आशा रहती है ना, मैंने तो इतना कुछ दिया, कभी-कभी पिता अपने बच्चे को बहुत कुछ देते हैं, और वही बच्चा सारे दुक्का कारण बनता है, जैसे एक जगा लिखा था, चार प्रकार के पुत्र होते हैं, एक होते हैं उदासीन पुत्र, कोई माता-पिता कुछ भी दे दे, वह अपनी दुनिया में उदासीन है, एक होते हैं रिण पुत्र, एक होते हैं शत्रिण पुत्र क्या होते हैं, पिछले जनम में शायद हमने किसी व्यक्ति से बहुत रिण लिया होगा, चुकाया नहीं, तो वो अभी पुत्र बनके आया है, और हमारा सारा पैसा लुटाएगा, बदले में कुछ नहीं देगा, लुटाएगा, वही पहले वाला विक्ति दुबारा आया है बदला लेने के लिए, एक होते हैं शत्रु पुत्र, शत्रु पुत्र क्या, पिछले जनम में हमने किसी को बहुत दुख दिया, पैसी भरनी, कुछ तो किया रहेगा, वापिस आया वो विक्ति, सेवक पुत्र, वही सेवक पुत्र, पिछले जनम में हमने किसी का बहुत सेवा किया, उसकी इच्छा थी वो हमारी सेवा करे, सेवक पुत्र बनके आता है विक्ति, यह चोटे-चोटे एक्जाम्पल है, कि कभी-कभी जीवन में हमारे साथ कुछ होता है, हम सोचते हैं, यह क्यों हो रहा है, वाइट इस हैपनेगी, देखिए, जिनके साथ दुख की घड़ी बीती है, उनको ऐसा जाके लेक्षर नहीं देना चाहिए, यह कर्मा है, यह है, वो है, लेकिन आज हम कोर्स में बैटे हैं, तो सब समझने की कोशिश कर रहे हैं, एक्चुली क्या होता है, आएए इसको PPT के माध्यम से, कुछ फोटोस के माध्यम से दिखाते हैं, हमने चर्चा किया पहले दिन, यह जगत एक ऐसे दुखालिय की तरह है, जैसे एक स्वीट राइस, एक खीर का कटोरा है, उसमें रेत डाल दी हो, कोई भी सुख शुद नहीं मिलेगा, हर सुख में कोई दुख की मिलावट होगी, बेटे का सुख मिला, लेकिन वो बेटा दुख का कारण बना, बच्चों का सुख मिला, बच्चे ही दुख का कारण बनेगी, किनी के जीवन में बच्चों का सुख नहीं था, लेकिन बच्चों से होने वाला दुख भी तो नहीं था, सब मिक्स रहता है, इस वर्ड इस दुखाले कोई बुरे गाई ये भगवान ने दुखाले बनाया क्यों कैसे तॉर्चरस पिता है हमारे भगवान आखिर क्यों इसका उतर बहुत सिंपल है किसी भी शहर में एक कंप्लीट सिटी बनाने के लिए उसमें इमारते होती है सिनिमा होते है अस्पताल होते है विद्याले होते है क्रिडांगन होते है शॉपिंग सेंटर होते है खेल के मैदान रोड्स होती है ब्रिज होते है लेकिन इसके इलावा एक सिटी को कंप्लीट बनाने के लिए एक creation को complete बनाने के लिए उसके अंदर एक jail भी होती है. कुछ लोग तो ऐसे हैं, जो कुछ नियम तोड़ेंगे, तो उनके लिए jail बनाईगी है, जा, सजा भुकतो. Is it not? कारागार बहुत जरूरी है. कुछ लोग तो criminal action करेंगे, so you have to punish them. यह जो जगत बनाया है भगवान ने, जिस पृत्वी पे हम रहते हैं, this is a part of prison. चाया आप अमेरिका चले जाओ, लंडन चले जाओ, हर जगा suffering तो है. और अस्पेशली पिछले पांच महिने में कोरोना ने सब जगा अटेक किया, आप कहीं भी चले जाओ. कारागर में आपको दो चीज मिलती है, दर्द मिलती है, सजा मिलती है. और आप देखलो, इस जगत में हमने परसो डेटेल में scientific, logic तरीके से डिसकस किया, हमें लगातार, जन्म, मृत्यू, जरा और वियाधी भुगतनी परती है. हर वियक्ती बुड़ा होता है, हर वियक्ती अकेलेपन का सामना करता है, हर वियक्ती को मृत्यू का डर रहता है. एक वियक्ती ने चैट में लिखा है, मुझे मृत्यू का डर नहीं है. हाँ, कोई एकाद होते हैं, ऐसे विरले, लेकिन डर रहता है. और हमारे जीवन में क्या समस्या होती है चार समस्या तो ये हैं बार बार आती रहती हैं बार बार जन्म लेते हैं Do you know how painful it is to be in the womb of a mother एक मा के गर्ब में रहना कितना दर्द दाइक होता है नौ महिना एक छोटे से गर्ब में दबा के रखना किसी को उस समय बच्चा जीवित है He has full life, emotions, perceptions, pain होती है जैसे पहले शास्तर को डॉक्टर्स नहीं मानते थे शास्तरों में बताया था बच्चे का विकास कैसे होता है शास्तरों में ये भी बताया है कि बच्चों में क्या emotions होते हैं लेकिन डॉक्टर बोलते हैं गर्ब के अंदर बच्चे में emotion नहीं है जब मा बच्चे का abortion करती है उससे हैं बच्चे पे कितनी पीड़ा होती है उतनी पीड़ा होती है जैसे एक व्यक्ति का murder किया जाए थिंक बाउट इड़ा है जन्ममृत्यू जराव्याधी उपर से अध्यात्मिक पीड़ा अध्यात्मिक पीड़ा क्या है शरीर और मन के द्वारा दिया गया दुख मन दुखी बिना किसी कारण के दुखी सब कुछ अच्छा चल रहा है फिर भी कारण ढूण लेगा आसपास रिष्टिदार गूम रहे हैं लेकिन कारण ढूण ढूण लेगा उनसे जगड़ा करनेगा क्यों भई अच्छा है नहीं ढूण सकते शांत नहीं रह सकते प्रेम से जीवन नहीं बिता सकते दूसरा है आधी भाउतिक कितने सारे कीडे मकोडे प्रानी कीडे मकोडे तो छोड़ो हमारे पडोसी हमारे मित्र हमारे दोस्त हमारे भाई बंदू हमें दुख देते रहते हैं आधी भाउतिक और उपर से प्राकृतिक विपदाएं, क्लाइमेटिक चेंजिस, अधी दैविक, बहुत गर्मी, बहुत बारिश, बहुत सारे लोग चैट में लिख रहे हैं, प्रभु जी हमारे यहां बहुत बारिश हो रही है, उसलिए रेंज अच्छा नहीं आ रहा है, आप हमको बार में हो गई, हम लोग पानी में चल रहे थे, सब लोग फस्ट फ्लोर पे आ गए होगी, पानी से बच गए, प्राकृतिक विपदाएं, होती रहती हैं, इस पूरे जगत में बार-बार मिल रही है, लेकिन लोग स्विकार करने को रेडी नहीं है, लोग बोल रहे हैं, नहीं, पॉजिटिव रहना चाहिए, अरे पॉजिटिव तो रहना चाहिए, लेकिन साथ में रियालिटी में भी रहना चाहिए, वट इस हैपनिंग जेलर रहती है, दुर्गा देवी वो जेलर हैं, जो सब को दंड देती है, इसलिए आप देखो सबसे फेमस जो भारत में पूजा होती है, वो दुर्गा जी के परिवार की, दुर्गा जी, शिवजी, गनेश, ये परिवार, फेमस है, माराश्चा में गनपती पूजा, जाएंगे लोग जगराथा करते हैं, रात पर जागते हैं, जैमाता दी, जैमाता दी, सारे बोलो, जैमाता दी, बहुत पूजा करते हैं, उनको मालूम है, यही हैं जो जेलर हैं, जेलर को, लोगों को मालूम नहीं है, जाने अन जाने में यही कर रहे हैं, लेकिन वो दुर बहुत ही अच्छा श्लोक है देखिए यहां पे लिखा ऐसा स्रिष्टी स्थिती प्ररयसाधन शक्ति रे का एक शक्ति है जो पूरी स्रिष्टी पे अपना त्रिशूल जना के बैठी है कम आन, if you do something wrong, I'll punish you लेकिन वो दुरगा जी बोल रही है श्री कृष्टी जो करता है, मैं उसके सामने हाथ जोड के खड़ी हो जाती ऐसा नहीं, कृष्ट भक्त घमंडी हो जाना चाहिए कृष्ट भक्त दुरगा जी के स्चरंस परश करते हैं, आशिरवाद लेते हैं भगवान की सेवक हैं बहुत बड़ी लेकिन वो बोल रही है कि मुझे भक्त का सम्मान करना है और ऐसी कहीं स्चोरीज हैं, कभी फिर सुनाऊंगा मैं, कभी मिलेंगे तो लेकिन आज शॉट में बता रहा हूं और हमें जेल से हमेशा बाहर निकलना है जेल से बाहर निकलना मतलब भगवान के धाम जाना है श्री कृष्ण के धाम जैसे परसो मैंने बताया एक बच्चा है जो माता पिता से बिछड गया है छे महिना मकान नंबर 95 में रहता है छे महिना मकान नंबर 98 में रहता है छे महिना मकान नंबर 100 में रहता है, छे महिना दूसरी गली में शिफ्ट हो जाता है, वो बोल रहा है, रे मुझे मेरा घर चाहिए? मेरे माता पिता को उन्हें मुझे बताओ, मेरे को शिफ्ट क्यों कर रहे हैं जगा जगा पे? I want to have my own family. उसी प्रकार से आत्मा ये शरीर में है, ये शरीर में है, ये फ़डाने शरीर में है, कभी काश्मीरी परिवार हो गया, कभी पंजाबी परिवार हो गया, कभी मारवारी परिवार हो गया, भारत पूरा कर लिया तो अमेरिका पहुँच गए, वही देखती कभी पाकिस्तान में जनम ले लिया और हम लोग डिंगे मारते रहते हैं हम हिंदू है हम मुस्लिम है लेकिन वो तो शरीर है आत्मा तो भगवान का अंश है मूल निवास आध्यात्मिक जगत जेल में वस्त्र पहनाते हैं ना ऐसे ही इस जगत में 84 लाख योनिया होती है 9 लाख प्रकार के जल के प्रानी होते हैं 20 लाख पेड़ पौदे होते हैं 11 लाख रेंगने वाले रेप्टाइल्स होते हैं 10 लाख पक्षी 30 लाख चार पाउँ पे चलने वाले पशु और 4 लाख प्रकार के मनुश्य होते हैं अब यह आप पूछेंगे 4 लाख मनुश्य हैं मनुश्य दो एक ही टाइक न होते हैं लेकिन 4 लाख किस चीज़ पे अधारित Consciousness पे इसलिए मैं बोल रहा हूँ यह सब ग्यान देने के बावजुद भी कुछ ही लोग इस ग्यान को अपना पाएंगे कुछ नहीं अपना पाएंगे तो कि हर कोई एक लेवल पे है ट्रिगनोमेट्री का ग्यान आप केजी के व्यक्ति को नहीं पढ़ा पाएंगे वो step by step पढ़ाना पड़ेगा इसलिए आपके बहुत सारे प्रश्ण आ रहे हैं कुछ-कुछ प्रश्ण परस्टनल लेवल पे ही डिसकस कर सकते हैं सबके उत्तर ऐसा पब्लिकली नहीं दे सकते बिकोस सबका situation अलग है इसलिए sometime हम लोग परस्टनल सेशन करते हैं थोड़े लोग के साथ तो उत्तर असानी से दे सकते हैं जिनको वो facility चाहिए हम वो भी करेंगे जैसे हम सोच रहे हैं ये हमारा तीन दिवस्य कारेकरम समाथ हो जाएगा तो उसके बाद हर हफते हम लोग Friday को एक session रखेंगे जिनको आना है आ सकते हैं उसका पोस्चर आपको हम दे देंगे Friday को देड़ घंटा जैसे डॉक्टर बोलता है आप आज पहली बार मुझसे मिलने आए हैं follow-up के लिए आना हर हफते में एक बार अपना चैरा दिखा के जाओ दवाई लेके जाओ सब सही चल रहा है कि नहीं Similarly बहुत सारे लोग emotional problem बता रहे है emotional problem से बाहर निकलने के लिए regular contact चाहिए तो regular sessions चाहिए So every Friday those who want they can join हम लोग poster भेजेंगे उसके बारे में और एक विशेश session कल Monday को हम रख रहे हैं वो that is only once in a while कल ही रख रहे हैं one session in itself जिनको प्रश्ण पूछना है केवल प्रश्ण पूछिए Friday से तो हम आगे advanced topic discuss करेंगे लेकिन कल का session केवल प्रश्णों के लिए जिसको आने आ सकते हैं कल रात को Anyway going ahead चार लाख प्रकार के मनुष्ये हैं और सब मनुष्यों की चेतना फिलकुल अलग टाई की है Everybody is thinking different सारा information आपको हम WhatsApp पे दे देंगे जो WhatsApp group जाइन किये हैं आज class के end में आपको सब information दे देंगे आगे चलते हैं तो जब चार लाख के योनिया हैं species हैं तो भगवान क्या कर रहे हैं भगवान सोय हुए है क्या कोई बोलता है भगवान में शक्ती तो बहुत है देखिए शक्ती दिख रही है या wrestling कर रहे हैं इतने बड़े wrestler को हरा देंगे लेकिन कृपा है कि नहीं कुछ लोग बड़े powerful होते हैं लेकिन दिल पत्थर का होते है किसी गरीग को देखेंगे धक्का मार देंगे respect नहीं है किसी के प्रति तो कुछ लोग बोलते हैं भगवान में शक्ति है, कृपा नहीं है, इसलिए लोगों की हालत देखो कैसी है, कितने सारे गरीब बिमार लोग हैं। I hope साथ साथ आप लोग फोटो देख रहे हैं, जागरुती के लिए कि मैं क्या तत्व की बाते कर रहा हूं। कुछ लोग बोलते हैं, भगवान के पास क्रिपा तो है, उनकी आँखों में बहुत क्रिपा है, लेकिन शायद शक्ति खतम हो गी है भगवान के पास, इसलिए करना चाहा रहे हैं, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। जिसे कुछ बिमारिया होती है, इलाजी नहीं होता, माफ करना बड़ी भयानक चित्र है, लेकिन हमको जगाने के लिए, क्या बीटती है लोगों पे। लेकिन भगवान कोशना करते हैं, बोलते हैं, मेरे पास क्रिपा भी है, शक्ती भी है और मैं सब के प्रती समान हूँ। बगवान बोलते हैं, मेरा पोजीशन एक जज के समान है, जैसा कर्म किया है, वैसा मैं आपको फल दूँगा। बॉलीवुड में एक गाना आया, जैसी करनी वैसी भरनी, शायद एक्टर हुए स्क्रीन पे गोविंदा, शायद मुझे मालूम नहीं, लेकिन जैसी करनी वैसी भरनी, बहुत ही इंपोर्टेंट टत्व है, देखिए आप, हम उसकी चल्चा यहां पे कर रहे हैं, मैं आपक बहुत सारे वीडियोज दिखाने वाला हूँ अभी, हमारे कर्मों का फल कैसे मिलता है, नेक्स्ट, देखिए, पुरसकार और सजा, क्रिया अनुसार गंतव्य, जैसा कर्म करेंगे, वैसे आपको बॉड़ी मिलेगी, किसी को मनुष्य शरीर दिया है, किसी को सुर बना दिया है, किसी को कुता बना दिया है, किसी को भालू बना दिया है, आपके कर्मों के अनुसार, जो भालू बना है, कभी ना कभी मनुष्य भी बनेगा, जैसे जो पांचवी कक्षा में है, कभी ना कभी दस्वी में भी पॉइंट का उत्तर मिलने वाला है कि अच्छे लोगों के साथ बूरा क्यों होता है जो अच्छा कर रहे हैं सो कृपया सब लोग ध्यान से सुनिये इस बात को देखे हम इस जीवन में केवल देख सकते हैं कि हमने इस जनम में क्या थी पिछले जनम को नहीं देख सकते जैसे एक बहुत बड़ा कंटेनर है जिसमें आप उपर से अनाज डाल रहे हैं, फ्रेश ग्रेन डाल रहे हैं और नीचे से अनाज निकाल रहे हैं तो जो फ्रेश ग्रेन आता है उपर से डालते हैं लेकिन आप एक बच्चा देख रहा है कि उपर से fresh grain जा रहा है और नीचे से सड़ा हुआ grain आ रहा है तो वो सोचे का बड़ी अचीब बात मैं तो fresh दाल रहा हूँ लेकिन ये सड़ा हुआ क्यों निकल रहा है बार लेकिन हुआ क्या जो आपने 15 दिन पहले डाल के रखा था वो सड़ गया है और नीचे से तो वही निकलेगा जो नीचे जमा हुआ हुआ है तो ये अच्छा वाला जो फसल है अच्छे वाला जो अनाज है वो भी एक ना एक दिन आएगा जब नीचे वाला सब खतम हो जाएगा तो अगर आपने पिछले 20 सालों में कुछ बुरा नहीं किया लेकिन आपके जीवन में बहुत कुछ बुरा हो रहा है मतलब वो पहले का कुछ जमा हुआ हुआ है वो बहार आ रहा है कभी ना कभी अच्छा भी आएगा अच्छा कुछ लोग केवल बुरा कर रहे हैं लेकिन उनके जीवन में सब अच्छा होता दिख रहा है मर्डर कर रहे हैं, रेप कर रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, डकैती कर रहे हैं, सब बिजनस से काला धन कमा रहे हैं, लेकिन बड़े बंगले में इंजॉय कर रहे हैं, जीवन में कोई बिमारी नहीं है, घर में सब बड़िया प्रेम से रह रहे हैं, इसका मतलब कभी ना कभी अच अच्छी फसल का लाब ले रहे हैं, जो कभी ना कभी आपने जमा करी थी, अपनी ही पूंजी, अपने ही investment कमा रहे हैं, nothing, भगवान का system कभी wrong नहीं होता, तो यह important है, नीचे क्या है और उपर क्या है, उपर से आप डाल रहे हैं, लेकि नीचे से क्या निकाल रहे हैं, most important, यह चार वीडियो दिखाऊंगा, छोटे-छोटे, बिल्कुल दिख जाएगा, स्पस्ट, जैसा करोगे, वैसा भरोगे, हरे कृष्ण, नादेगा, मैं तो दिन के लिए गोवा जा रहा हूं, एक मीटिंग है, साथ चलोगी ना, यह सर, अहाँ, वो प्रेंटेशन ले जलना, साथ लिकर जानी है, हाँ, सुनो ना, मुझे बास के साथ गोवा जाना पड़ेगा, क्या यार, फिर से, तो दिन में वापे साजोंगी, ठीक है, बढ़ यूनो ना, I love you, बाई, लव यूू। तो दिन के लिए बहुत जरूरी काम के लिए कहीं जाना पड़ेगा, तो दो दिन की छुटी, ओके बाई, तो दिन के लिए पता ने का चलिकाई, चलो ना, प्लीज, हम भी घूमने जल जे, चलो ना, प्लीज, हाँ, हाँ, शोर, पका, प्रॉम्स, हाँ, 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 शोर, प्लीज, अब इस फिर अपता चाहिए, तो हम फिर कभी मिले, क्या या दिलजीत, तुम्हारा हमेशा कही ऐसा है, बाई! Sunny, छुट्टी कैंसल, मैं कल रापस आरही हो, होमबगर के रखना, ओके? ओके टीचर पापा, हाँ, मेटा, टीचर नह छुट्टी कैंसल करती हरे कृष्णा, ये है इस जगत की है हालत, हर कोई अपने पार्टनर को धोका दे रहा है, सब तो नहीं कर रहे होंगे, लेकिन काफी जगा ऐसा होता है, देखिए, वो व्यक्ति अपनी फैमिली छोड़के किसी और महीला के साथ घुमने जाता है, वो महीला अपने हस्बेंड को बोलती है, मैं घुमने जा रहा हू हस्बेंड फोन पे तो नाटक करता है, तुम क्यों जा रही हो, लेकिन अंदर ही अंदर बड़ा खुश होता है, दूसरी महीला को गर पे ले आएगा, वो दूसरी महीला किसी और को धोका दे रही है, जब कोई किसी को धोका देता है, तो उसको कोई और धोका दे रहा है, ऐ इसा आपने दूसरे को दिया अच्छा अभी जो दो वीडियो चलाओंगा मैं वो एक्जाक्ली वो आप बहुत ध्यान से देखना चाहिए जो कि आप ध्यान से देखेंगा नहीं तो आपको समझेगा नहीं क्रिप्या उसको बड़े ही फोकस होके देखना लेट उसको दो दो वीडियो लाजेगा जो चोटे चोटे वीडियो है मैं आपको समझा दू जिनको नहीं समझ रहा है ये छोटा बच्चा है, हाथ में उसके रोलो है एक छोटे हाथी को बुलाता है रोलो खिलाने के लिए और खिलाने समय उसको देने की बजाए अपने मुँ में डाल लेता है दोका दिया, हाथी को नयाद था बड़ा हो गया, पच्चिस साल के बाद हाथी के सामने कड़ाया हाथी ने दे माना धान अरे तुम किसी से पंगाल होगे, किसी ना किसी दिन तो वापिस आएगा आईए दुबारा देख लिजे जिसने ध्यान से नहीं देखा ये वीडियो एक दूसरा वीडियो चला रहा हूँ, ये भी कर्म के उपर ही है, जैसा करेंगे वैसा भरेंगे ये जो आपको रोलो का एड दिखाया, किसी ने मेरे को मेसिज किया है, ये सेवन टीस के जमाने का एड है आईए आगे देखते हैं नेक्स्ट वीडियो देखिए ये वही आदमी है जिसने बिना देखे सबसे पहले एक बोटल कुछ पी राथा उठा के मारी वह किसी को लगी, उसके हाथ से किसी को लगा, उसके हाथ से किसी को लगा वह व्यक्ति जो तीर छोड़ रहा था, उसका निशाना गलत गया, वापिस इसी व्यक्ति को आके लगा आए फिर से देखिए जो ओरिजिनल वेक्ति ने साइकल शुरू किया था वापिस उसको पीड़ा आई घूम के आई लेकिन आई फिर से देखिए इस वीडियो को आप सबको वीडियो दिखा की नहीं दिखा मेरे को एक व्यक्ति लिख रहे हैं कि वीडियो दिखा ही नहीं उमीद है आप लोगोंने देख लिया वीडियो हमने तो दो बार दिखा दिया ओके लोग बुल रहे हैं दिख गया थैंक्यू वेरी मुच तो यह वीडियो आप गूगल पर देख सकते हैं तॉपिक दालके इट आल कमस बैक तो आपको मिल जाएगा एक मिनट का वीडियो है लेकिन आप देखिए जो भी जीवर में आ रहा है कहीं ना कहीं आपने ही वो साइकल शुरू किया है हमने ही शुरू किया है नथिंग हैपन्स बाइ चैन्स लेट्स डिसकस सम्मोर सर्मा जो पर आज शुरू करते हैं एक बड़ा ही अच्छा स्चोरी है नारद मुनी का नारद मुनी नारायन भगवान के पास गए और नारायन भगवान से बोला देखो मैं नहीं मानता कि व्यक्ति को जैसा किया है व कीचड में फसी पड़ी थी तो वहाँ पे एक वृद पुरुष आये उन्होंने गाए की गाए को बचाने की कोशिश की गाए को बचा लिया और थोड़ा आगे जाके वो वृद पुरुष गड़े में गिर गए और वो वृद पुरुष के आने से पहले एक चोर आया था उसने गाए को बचाने की बजाए गाए को और गड़े में डाल दिया तो वो चोर को आगे जाके एक सोने का मटका मिला सोने के सिक्के थे उसके अंदर तो चोर ने इतना बुरा किया गाए के साथ उसको तो मटका मिला सोने के सिक्कों का और वो वृद पुरुष ने जो हेल यसने गाइपा मदद किया Actually उसकी मृत्य होने वाली थी लेकिन क्योंकि गाइपा मदद किया उसका जो पुराना reaction करमो का फ़ल था मृत्य होना वो कम हो गया टल गया केवाल गड़े में किला और बच गया बस उतना यह फल मिला और यह जो चोड़ था actually पुराने अच्छे कर्मों की वज़ा से इसे सोने का महल मिलने वाला था अब बिग प्रॉपर्टी मिलने वाला था लेकिन व्यूंकि इसने गाएं को दुख किया तो जो सुख मिलने वाला था वो कम हो गया और एक इसको थोड़े से सोने के सिक्के ही मिली तो भगवान बोले मेरा साइंस कभी गलत नहीं होता अगर आपको दुख मिल रहा है तो शायद इससे भी बड़ा दुख मिलने वाला था आए आप तो बच गए है यूंकि आपने कुछ अच्छा कारे कर दिया तो मैं अभी तक जो सीखा उसको समराइस करूँगा उमीद है आप लोग आनन्द ले रहे हैं थोड़ा लंबा सेशन है लेकिन आप उमीद है दहरे रखे हुए है हमने क्या सीखा मैं कौन हूँ शाश्वत आत्मा हम कहां पे हैं भावतिक जगत में हमारी स्थिती क्या है भावतिक शरीर में फसे हुए हैं शरीर के अंदर हम किसे बंदे हुए हैं सत्व गुन रजो गुन और तामसिक गुन से हमें क्या नियंतरित कर रहा है काल टाइम फेक्टर कोई कितना ही कमाले कितना ही जवान हो कितना ही शक्तिशाली हो टाइम जो है सब को हरा डालता है सब लोग समय के समने हारते हैं हर किसी को नानी याद आ जाती है हमें कौन देख रहा है परमात्मा एक जज के रूप में कोई भी आपका action मिस नहीं करेंगे everything is noted अकेले कमरे में क्या कर रहे है वो भी मालूम है भगवान को very important Krishna knows everything परमात्मा के रूप में सब देख रहे हैं इसी को मैं अभी simple करके कुछ लोग बोलते हैं Hindi पढ़ना उनको मुश्किल है मैं कौन हूँ, who am I? I am spirit soul हम का है, where am I? in material world हमारी स्थिकी क्या है what is our situation right now हम लोग एक body में material body में we are caught up हम किंसे बंदे हुए हैं we are bound by three modes सत्वगुन, रजगुन, तमोगुन हमें क्या control कर रहा है we are controlled by time factor काल factor लोग बोलते हैं अभी समय खराब चल रहा है हमें कौन देख रहा है who is always watching us परमात्मा who is sitting in our heart watching us कर ले बेटा जो करना है कर ले सब भुगतना पड़ेगा अच्छा अभी तीन प्रकार कारे होते हैं प्लीज ये session ध्यान से सुनिए आज पूरा practical session है हमें जीवन जीना कैसे है पुन्य कर्म क्या होते हैं दिखिए पुन्य कर्म टॉप्मोस्ट नहीं है पुन्य कर्म है आपने कुछ अच्छा किया उसका अच्छा भुगतना पड़ेगा लाइक एक वीडियो के अधार पे दिखाता हूँ पुन्य कर्म क्या है मेरा बेटा अथर फुटबॉल कब बहुत बड़ा फैन है हमारे यहां की टीम में सिलेक्ट नहीं हुआ लेकिन जिद नहीं छोड़ी उसने फिर एक दिन मुम्मी एक टीम में सिलेक्ट हो गया अरे वाह तो अब वो नहीं फुटबल शूस अफकोस डिज़र्व करता है वो हम अब जाए कुछ भी हो जाए प्रैक्टिस कभी मिस नहीं करता हूँ इसलिए आज मैच के दिन उसे सप्राइज देने आई इसलिए अधर्व जीन में था ही नहीं तो फिर वो नए शूस वो रोज की प्रैक्टिस क्यों किस लिए अधर्व आज विए मस्ट खेले तू सच्ची और हाँ अगाम मस्ट याद्खर झालATA हुए रमाडन में हैुए तो तूस प्री नही खरी किसा अधर्व च्रॉत्त तेंक यू यार अज मेरा अथर्फ बिना केले ही जीत कहें मैंसम इस रड़ी फर लाइफ बहुत इंपोर्टेंट है बच्चों को ऐसे समस्कार देना इसलिए बोलते हैं कुछ लोग जीत के भी हार जाते हैं और कुछ लोग हार के जीत जाते हैं और जो हार के जीतते हैं उन्हें बाजिगर बोलते हैं एक पिचर का डायलोग है, लेकिन बहुत इम्पोर्टन डायलोग है. कुछ लोग हार के जीतते हैं और उन्हें बाजी कर बोलते हैं, हार के जीतना सीखिये, जीत के तो बहुत लोग हार जाते हैं. और जो आनद है, हार के जीतने का, it's so sweet, the sweetest pleasure हार के जीतने का जो आनन्द है तो यहां बात कर रहे हैं पुन्य कर्म की पुन्य कर्म क्या है कुछ दान देना किसी के लिए कुछ करना काफी लोग बोल रहे हैं कि देखके आखों में पानी आ गया और मैं आपना अनुभा बताऊंगा कि सबसे अच्छिंग पार्ट मेरको लगता है जब एंड में वो बच्चा सब के बीच में नाच रहा है तो हम देख रहे हैं यह पुन्य कर्म हैं लेकिन इसके साथ अनदर केटेगरी इस पाप कर्म पाप कर्म जो शास्त्रों के विरुद किया जाए very important definition पाप कारे का है शास्त्रों के विरुद शास्त्रों में जो लिखा है ऐसे करो आप उसके opposite करें पाप कर्म फल भुगतना पड़ेगा उसका लेकिन एक थर्ड कैटेगरी है अकर्म हमें ना तो पूने कर्म करने हैं हमें ना तो पाप कर्म करने हैं हमें अकर्म करना है please understand हमें केवल पूने कर्म नहीं करने हैं क्यों पता है योगि हर कर्म का फल मिलता है अच्छे का फल मिलता है बुरे का फल मिलता है अच्छा कर्म किया तो फल मिला, हमें अच्छा शरीर मिला एक हैंडसम शरीर मिला, एक सूसंपन शरीर मिला एक अच्छे घर में जनम मिला, अच्छी गाड़ी है, अच्छा रहने को है अच्छा पत्नी है, पती है, बच्चे है, everything is nice अच्छे कर्म किया रहेंगी लेकिन अच्छे कर्मों को भूगतने करने के लिए वापिस इस जगत में तो आना पड़ा भगवान से तो फिर भी दूर ही रहे भगवान के पास जाना है तो पून्य और पाप दोनों कर्मों से मुक्त होके हमें अकर्म करना है very important अकर्म क्या है आईए देखते अकर्म वर्ज वो है जो भगवान के connect करके भगवान के लिए किया जाए अरजुन बोले मुझे युद नहीं करना भगवान बोल रहे मैं बोल रहा हूं तो करो पाप नहीं लगेगा because I want you to do this activity for a higher cause एक उधारन देता हूं जैसे एक साधू जंगल में रहते थे कभी जूट नहीं बोलते थे उनके वहाँ पे एक दिन एक महिला भागती हुई आई कुटिया में मुझे बचाओ मुझे बचाओ बहुत सारे गुंडे मेरे पीछे पड़े हैं और वो महिला पीछे वाले कमरे में छुट गई जब बहुत सारे डाको गुंडे जो भी थे आए वहाँ पे चोर इतिया दी वो बोले आपने इस महिला को देखा है अभी साधू का धर्म था हमेशा सत्य बोलना लेकिन यहाँ पे धर्म की रक्षा करने के लिए जूट बोला which is very good बोले नहीं देखा यहाँ पे तो कोई आया ही नहीं so for a higher cause तो अरजुर युद कर रहे हैं लेकिन एक उच लक्षे के लिए क्रिश्न की प्रसंता के लिए तो जब कार्य क्रिश्न की प्रसंता के लिए किये जाए तो वो निश्पक्ष हो जाते हैं कुछ फल नहीं भुकतना पड़ता only thing you get is connection with God भगवान से connection जुड़ जाता है जिसके लिए हम तत्पर है जिसे मैंने कल बताया a perfect wife is beautiful wife a great cook a great housemaker romantic cooperative sensitive but does not exist सारे गुण एक पत्नी में नहीं हो सकते और सारे गुण एक पती में भी नहीं हो सकते handsome earning a great lot of money great house very expert socially great all the quality सारे गुण एक पती में नहीं हो सकते इस जगत में कोई perfect नहीं है भगवान perfect है और भगवान से connection जोड़ना है तो ये कला है तब तक हम लोग incomplete महसूस करेंगे जब तक भगवान से connect नहीं करेंगे इसकी उपर मैं एक वीडियो दिखाता हूँ कि निश्पक्ष कर्म क्या होता है अगस्त दो हजार अठारा में जम्मू एवं कश्मीर के एक विशिष्ट क्षेत्र में ए प्लस प्लस श्रेणी के एक आतंक वादी के होने की पुष्टी हुई इकल भी परवाह न करते हुए आपने चतुराई और बड़ी दक्षता से आतंक वादी सरगना को धेर कर दिया जबकि अन्य आतंक वादी भीड के बीच गुम हो गए आपने जबरदस्त श्रेश्टिता पून धैर के साथ बहुत ही कम समय में गुसाई भीड में से बड़ी कुशलता से अपनी चोटी टीम को बाहर निकाल लिया इस प्रकार लेटिनेंट करनल विक्रान पराशर ने वीरता, सरवोच युक्ति परक विशेशक गिता, प्रवीरता और अपरंपरागत तरीके का श्रेश्ट प्रदर्शन करते हुए एक कटर आतंकवादी को बड़ी सठीकता से मार गिराया लेटिनेंट करनल विक्रान पराशर बहुत सरप्राइजिंग बात है उसका नरेशन का लास्ट पॉइंट था इन्होंने किसी को मार गिराया आईए इनको एवाड देते हैं किसी हजीबसी बात है ना अभी घर पे किसी का जगड़ा हो जाए और कोई अपने रिष्टेदारों को गोली से मार दे और प्रेजिडेंट बुलाएंगे अरे वाँ आपने अपने रिष्टेदारों को गोली से मार दिये आपको एवाड देते हैं लेकिन जब एक आर्मी व्यक्ति ने पूलिस वाले ने मारा तो उसने अपने इच्छा से नहीं मारा किसी का प्रतिनिधी करते हुए मारा गौर्मेंट का प्रतिनिधी बनके मारा उसी प्रकार से अकर्म तीसरा केटेगरी वो है जब हम कृष्ण का प्रतिनिधी बनके इस जगत में कारे करते हैं I hope you are getting the point बाद में आप रश्ण पूछ सकते हैं इसके उपर लेकिन जब आप कृष्ण का प्रतिनिधी बनते हैं आपको एवाड दिनता है चाहे उसमें बहार की दृष्टी से लगे अरे ये तो पाप है ये तो फलाना है लेकिन आपने कृष्ण की इच्छा के लिए किया It is perfect इससे समाज का कल्यान होगा Then ये तो हो गया अकर्म इतना सब समझा दिया हमको गीता ने कर्म क्या है विकर्म क्या है अकर्म क्या है Now responsibility is yours क्या हम लोग इस प्रशिक्षन के लिए ट्रेनिंग के लिए ग्यान के लिए रेडी है देखिए आज तो होता ना जैसे कोर्स में एडमिशन के लिए एक तीन दिन का ओवर्वियू कोर्स है ये तीन दिन का ओवर्वियू कोर्स है हर एक स्लाइड को लेके कुछ लोग बोल रहे हैं हमको slide show दे दो मैं बता रहा हूँ एक-एक slide को लेके हम लोग पूरा-पूरा दिन चर्चा कर सकते हैं very very important उत्तरदाइत्व तो हमारा है na responsibility are we eager to learn more क्या हमारे पास इच्छा है और सीखने की guidance लेने की ट्रेनिंग लेने की प्रशीक्षन लेने की या हम उस खरगोष की तरह हैं उस शतुरमुर्ग ऑस्टिच की तरह हैं जो संकट को देखके आखे बंद कर लेते हैं नहीं यह सब बकवास है बकवास है या फिर अपने सर को अपनी मुंडी को जिसे बोलते हैं जमीन में गार देते हैं Are we going to do that? यह सब ग्यान सुनने के बाद आखे बंद करेंगे नहीं मुझे इंटरेस्ट नहीं है और are we going to take responsibility? उत्तर दाइतो लेकिन जो मैं fighting का example दे रहा हूँ इसका यह मतलब नहीं कि आतंकवादी fight करते हैं अपने लिए fight नहीं करते हैं किसी ने बोला है इसलिए वो highest अकर्म है आपका authority भगवान से आना चीए या भगवान के द्वारा train व्यक्ती प्रमानिक्ता से किया हुआ कुछ लोग भगवान के नाम पे गलत धर्म फेलाते हैं बहुत ही अच्छा प्रश्ट जिन्हों ने भी पूछा जिनको धर्म की पूरा ग्यान नहीं है और धर्म के नाम पे हिमसा पहलाते हैं सोचके कि हम धर्म के लिए कर रहे हैं या हिमसा इस नौट गुट या परवर्टिड वर्जन वो सही वर्जन नहीं है धर्म का अर्जुन वाज़ वैरी एक्सेप्शनल केस कुरुक शेतर में कुरुक शेतर में अर्जुन को टेरोडिस्ट को मारना था आतंकवादियों को मारना था लेकिन अगर आतंकवादी सामाने जनता को मारेंगे that is not called a karma बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है आपने thank you very much तो responsibility हमारा है हमारा जिम्मेदा है जीवन कैसे जीना है अच्छा अभी कुछ लोग बोल रहे है कि फल मिलने का timing क्या रहता है देखे कुछ फल फटा-फट मिल जाते है shunning प्रतिक्रिया shunning मतलब आपने अपना ATM कार दाला मशीन में पैसे भार आगे done लेकिन कुछ विलंबित होते हैं आपने check लिखा check and cash हुआ कुछ दिन लग गए एक व्यक्ति bank गया check दिया उसको वो बोले 5 दिन के बाद आना वो बोला अरे सामने वाले bank का check है 5 दिन क्यों लगेंगे bank में जो manager थे जो भी व्यक्ति बैटे थे उन्होंने बोला देखिए आप शड़क पे चल रहे हैं शम्शन घाट के सामने से गुजर रहे हैं आपको heart attack आया आप मर जाएं थोड़ी ना आपको सीधा घर लेके जाएंगे फुड़ा रोना धोना होगा फुरा कारे होगा उसके बाद घुमा फिरा के शम्शन घाट लेंगे ऐसा नहीं कि शम्शन घाट के सामने मर गए तो शॉट कर सीजा शम्शन घाट लेंगे process होता है वो विक्ती सोचा बड़ा बहंकर उधारन दिया वो घबरा ही किया वो ले आगए से ऐसे प्रश्ण नहीं पूछूँगा लेकिन जो check जो है check को encast करने में जड़ा time लगता है तो कुछ फलों का reaction immediately आता है और कुछ का time लगता है आईए देखिए एक वीडियो sonic reaction और delayed reaction immediate reaction और delayed reaction ये वीडियो देखते हैं sonic immediately reaction आता है किना क्योष सामने रखाया का सब्सक्राइब hall कर थैंक यू कि राहूल बैक पैक किया टिफिन नखा बैंसिल कटर सब रख लिया ना कुछ भूले तो नहीं अच्छा बिटा अभी तक नाश्टा नहीं किया स्कूल बस आजाएगी जल्दी करो चलो मम्मी आप कितनी बढ़ बढ़ करती हो कभी आप से मुझा चुटकारा मिलेगा नहा मेरा चश्मा देखा क्या राहूल बेटा मेरा चश्मा देखा पापा आप सच्मू चंदे हो गए योला आपका चश्मा ये क्या तरीक है बढ़ उसे बात करने का यही सीथ्टे स्कूल में जाके पापा में स्कूल में जाके आप से सिकाओ आपके बच्चे जो देखते हैं जो सुनते हैं वही सीखते हैं हर बच्चे की पहली शिक्षा घर से शुरू होती है आपका घर आपका परिवार आपकी बच्चों का पहला स्कूल होता है और माता पिता पहले शिक्षक होते हैं अपने इस चीज़ को अनुभव किया रहेगा जो हम बोलते हैं उतना बच्चे नहीं सीखते हैं बच्चे जो देखते हैं वो सीखते हैं लेकिन मेंड पॉइंट क्या है वो दोनों हस्बेंड वाइफ ने अपनी माँ पे चिल लाए छोटा बच्चा इमिडिटली उनके उपर चलाया इसे बोलते हैं इमिडिट रियाक्शन तब भी का तब भी रियाक्शन मिल गया दर्द दिया, दर्द मिला इंसर्ट किया, इंसर्ट मिला डन, साइन्स, ओवर लेकिन एक होता है डिलेड रियाक्शन suddenly किसी का मर्डर हो गया वो सुच रहे, मेरा मर्डर क्यों किया मैंने क्या किया इसके साथ कभी ना कभी तो कुछ किया रहेगा आईए एक वीडियो देखते है ये वीडियो ये दर्शारा है कि कभी-कभी कुछ होता है आपके साथ आपके पास उत्तर ही नहीं है कि मेरे साथ क्यों हुआ ऐसा लेट्स लुक अट दिस ये देखो ना वो बोल सकता है ना वो सुन सकता है लेकिन देखने में लगता नहीं कि वो गुंगाया बहरा है नबारे, या को आई हरे कृष्णा आप देखिए ओम पूरी का कुछ लिनाज़ नहीं है उसमें शाहिद कपूर और राजपल यादव का जगड़ा चल रहा है चुप चुप के मुवी है उसके अंदर दोनों गुंगा बहरा है वो व्यक्ति और वो शाहिद कपूर को मारना चाह रहा है ओम पूरी को लग रहा है फिर ओम पूरी ने शाहिद कपूर को बोला तुम राजपल यादव को मार लेकिन राजपल यादव फिर से वो बैट से मारा सिधा ओम पूरी को लगा आप ओम पूरी बोले है कि मेरी क्या गलती है इसमें वाइ मी किसी ने प्रश्ण ने पूछा मुझे why me क्योंकि हम लोग बहुत self-centered रहते हैं हमें दुनिया का बड़ा picture नहीं मालू है अभी हों पूरी बोल सकते हैं मैं ही क्यों कुछ तो पुराना किया कराया है आपका वापिस आ रहा है English में एक saying है do not blame the instrument of your own karma do not blame the instrument of your own karma अपने कर्मों का जो instrument बनके आया है उसको blame मत करो आप ही के कर्म किसी के रूप में वापिस आ रहे है that's all और एक बड़ा अच्छा पूछा किसे ने कि मैं why me चेतना से बाहर कैसे निकलू हमेशा self-centered चेतना मेरे साथ ही ऐसा कियो that is the training जब हम किसी advanced व्यक्ति के साथ बार बार ट्रेनि लेते हैं तो हमें मालूम चलता है कैसे इतनी सारी समाज में सेवाई उपलब्द हैं इतने सारे कारे कर सकते हैं समाज के कल्यान के लिए जब हम दूसरों के दुख दूर करने में लग जाते हैं अपने दुखों से आटोमेटिक बार आजाते हैं This is possible very much possible मैं अनुभव से बोल रहा हूं This is possible ये संभव है अच्छा ये तो और मेरे को बहुत सारे मेसिज आ रहे हैं कुछ समय पहले मैंने बोल दिया कि आप सब शादी शुदा गरस्त हैं कोई बोल रहा है मैं तो प्रभुजी उननिस साल का ही हूं कोई बोल रहा है मैं तो अभी टीनेजर हूं कोई बोल रहा है आप सोच रहे हैं सब शादी शुदा लेकिन हम शादीज नहीं हैं Anyway आगे चलते हैं अगला प्रश्ण किसे ने पूछा है कि ग्रस्त जीवन कैसे अच्छा बनाएं, चर्चा करेंगे, एक बड़ा अच्छा एग्जामपल है धृतराष्ट्र का और उनके सौ पुत्रों का, धृतराष्ट्र के सौ पुत्र अठारा दिन में मर गए, कुरुक शेतर की युद्भुमी में, इस सौ के सुक, सौ पुत्र बड़े खतरनाक आतंकवादी थे, पृरी पृत्वी के लिए बहुत हानिकारक थे, लेकिन धृतराष्ट्र के मन में प्रशन आया कि मेरे सौ पुत्र अठा दिन में मारे गए, सोची ये जनके बच्चे हैं, सौ पुत्र 18 देज में, कितना पेन होगा, एक मा का एक पुत्र मरता है, तो महिनों, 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 सालों तक रोती रहती है, धृतराष्ट गांधारी के सौ पुत्र मरे अठा दिन में, think about the pain, धृतराष्ट ने प्रशन पूछा, धृतराष्ट को बोला, देखो, पचास जनम पूर्व, आपने एक परानी के सौ बच्चों को बहुत दुख दिया था, तो धृतराष्ट बोला, पचास जनम पूर्व दिया था, तो अभी क्यों दुख मिल रहा है, बोले सौ पुत्रों को पराप्त करने के लिए, उसका रियाक्शन था, आपके सौ पुत्र मरेंगे, लेकिन सौ पुत्रों की एक साथ मृत्यू करने के सौ पुत्र हुए, लेकिन वो आपका जो बैलेंस था, वो अभी तक रखा था भगवान में, एक साथ, खटक, डन, फिनिश, लाउज अफ नेचर, वेरी श्यूर, और कभी-कभी रियाक्शन इंडिविजूल लेवल पे होता है, गाडी में एक व्यक्ती जा रहा था, एक्स एक फ्लाइट क्रेश होने वाला है, उसके अंदर 80-200 लोग बैठे हैं, और उन लोग को नहीं मालूम, यह सब लोगो नहीं यही फ्लाइट क्यों चुनी, लेकिन भगवान ने जिस जिसको करमा देना था, उन सब के किसमत में वो टिकट लग दी, जो उस फ्लाइट में कर रहे हैं, तो तीचर खुद पनिश्मेंट नहीं देगी, दो बच्चों को खड़ा करेगी सामने, बच्चा नंबर A को बोले कि तुम B को थपड मार, B को बोले कि तुम A को थपड मार, एक दूसरे को थपड मारते रहो, मैं अपना आराम से बैठ के पेपर चग करती दन, पनिश्मेंट हो गया, बगवान अपनी शक्तियों से सबको एकत्रित करते हैं, एक साथ, दन, कभी-कभी समुही खत्या होती है, भूत लोगों की, चलो, आतकवादियों ने हत्या करी, आतकवादि तो गल्थ है, लेकिन जो मरे, उनका भी कुछ कर्मा रहेगा, कोई ना कोई तो उसका रहेगा, कर्मा, ऐसे किसी को पनिश्मेंट नहीं मिलता, और जिस आतकवादि ने मारा, उनका अलग कर्मा जनरेट हो रहा है, अभी कोई बोलेगा, प्रभुची मुझे मालूम नहीं था, ऐसे कैसे, मैं कोई पहले होड़ी ना बताया किसी ने, आज मैं 25 साल का हो गया, या कोई बोलेगा 50 साल का हो गया, कोई बोलेगा 70 का हो गया, अब बता रहे हैं, ये ट्रेन का पिच्चर है, मुंबई ट्रेन का, जब पहली बार है मुंबई में आया, अभी इस साल में मुंबई में बैठा हूँ, लेकिन कितने सालों पहले, 25 साल पहले मैं मुंबई में जब आया, तो ट्रेन में चड़ गया, मैंने दो बार गलती करी, actually actually एक ही बार हुआ दूसरी बार तो anyway तो गलती किया था female coach होता है मुझे मालूम ही नहीं था कि Mumbai local train में female coach होता है and I was a college student that time a college student के रूप में train चलने वाली थी तो हम फटा पर चल गए train में college पोचना था time पे तो Churchgate station से जो चल गए हम और जाना था पनरा मिनट का लेकिन जैसे ही अंदर चड़े train चल गई अंदर जितनी भी ladies थी वो जोर जोर सचिदाने लगी इसको उतारो उतारो मैं घबरा गया यह सब ladies क्यों है जैंट्स क्यों नहीं तब किसी ने बताया आप ladies coach में आगे तो मैं तो घबरा गया और मैंने सुचा अगले station पे उतर के change कर लेंगे because हमारे गंतव्य के बीच में तीन station थे अगले station पे जैसे ही उतरा सामने police खड़ी थी police भी ladies दब्बे के सामने ही कड़ी होती है पकड़ लिया मैंने बोला मुझे तो मालूम नहीं था जैसा यहां slide पे लिखा है वैसा ही मैंने उतर दिया मुझे मालूम नहीं था उन्होंने बोला मालूम नहीं था तो चल जाएगा अभी fine निकालो immediately fine ले लिए वो point यहां पे है कि हम लोग इस जगत में भी देखते हैं punishment होती है जोकि हर व्यक्ति का उत्तर दाइत्व है ask questions लेकिन हम लोग enjoyment में इतने मस्त हैं परश्न पूछते ही नहीं हमें करना क्या है किसी ने परश्न पूछा अच्छे करम बुरे करम cancel करते हैं? नहीं अच्छे करम अलग फल भुगतना पड़ता है बूरे करमों का अलग फल भुगतना पड़ता है लेकिन जो अकर्म है अकर्म दोनों को नलिफाई करेगा और एक अदभुत जीवन देगा भगवान कृष्ण के सानिध्य में एक pure happiness का जीवन देगा we are looking for that फिर मैं क्या करूँ? आप भी सोच लोंगे प्रभुजी दो दो घंटे आप हमको बोर कर रहे है दो दिन से अभी बताओ करना क्या है finally, what am I supposed to do? यह आखरी का 20-25 मिनट ना वही सेशन लेने वाला हूँ, करना क्या है? what am I supposed to do? गंतव्य की त्यारी मनुष्य जीवन एक प्लैटफर्म के समान है हम बिल्ली के शरीर में रहे हैं कुत्ते के शरीर में रहे हैं सुवर के शरीर में रहे हैं भालू के शरीर में रहे हैं सुवर के शरीर में क्या व्यक्ति खाता है? स्टूल खाता है, विष्टा बहुत कुछ गंद मंद खाया है लेकिन अभी मनुष्य का जीवन आया है which means it is like a platform platform से train पकड़ी जाती है अभी हमें भगवान को प्राप्ति की train पकड़नी है पारिवारिक जीवन उसके लिए नहीं त्यागना है, सब कुछ चलने को वैसे ही कुछ elements add करने हैं आपकी regular life में, बास उसे बोलते हैं अकर्म कृष्ण से connect करना है और जैसा कृष्ण बोलते हैं गीता में वैसे कर्म करना है आपका पारिवारिक जीवन बहुत सुन्दर हो जाएगा भगवान बोलते हैं योगिनाम अपि सरवेशा या उससे पहले बोलते हैं भगवान बोलते हैं योगी बनो योग क्या है? योग एक्ससाइज नहीं है एक्ससाइज तो एक बहुती छोटा सा भाग है योग का कुछ लोग बोलते हैं मैं रोज सुबा योगा करता हूँ ये तो कोई मामूली सी चीज है योग अच्छे शरीर के लिए भी नहीं है वो एक मामूली सी चीज है नहीं योग लंबी आयू के लिए भी नहीं है कुछ लोग बोलते हैं प्राणायाम करने से लंबी आयू होती है फाइन होती है बट वो एक चोटा सा साइड इफेक्ट है मेन योग क्या चीज है हाँ कुछ लोग बोलते हैं योग मतलब हम सिध्धी पराप करेंगे जमीन के उपर उड़ सकते हैं लोग 15-20 साल साधना करते हैं ताकि जमीन के उपर 2 फीट उड़ जाओ और यहाँ पे लोग 4-5,000 का फ्लाइट टिकर खरीदते हैं उड़ की आ जाते हैं तो क्यों पागल पागल पंदी करें और 15-20 साल साधना करके ऐसा कुछ उड़ पटांग हरकत करने के लिए क्या फाइदा हुआ इससे जीवन का तो कुछ लोग बोलते हैं हम उड़ सकते हैं हवा में उड़ते रहो what benefit I will get out of this योग क्या है योग है जोड़ना योग आया है युजधातु से युज यानी connect yourself भगवान के हाथ से connect कर और योग चार प्रकार का है कर्म योग, ध्यान योग, ज्यान योग भक्ति योग, किसी ने कल प्रश्ण ने पूछा था प्रभु जी ध्यान कैसे लगाते है चार प्रकार का योग है कर्म, ध्यान, भक्ति अभी आप पुछेंगे मैं कौन सा चूज करूँ जब हम market जाते हैं हम बोलते हैं देखो भाईया, ऐसा product दिखाओ जो best हो, लेकिन सस्ता भी हो खर्चा भी ज्यादा ना हो, लेकिन काम perfect हो जाए I'm sure, जब भी market जाते हैं तो इध्यान रखते हैं ऐसे ही हमें अध्यात में वो market ढूणना है जो आसान हो लेकिन topmost lab हो उसमें लेकिन हम चूज नहीं करेंगे, हम चारों में चूज करने लगे तो that is wrong हमें चूज करना है भगवान क्या बोलते हैं सर्वश्रेष्ठ क्या है जो स्रिष्टी करने वाले हैं उनसे पूछो ना सर्वश्रेष्ठ क्या है और भगवान गीता में चटे अधियाएके 47th शलोक में, लास्ट शलोक चटे अधियाएका उसमें स्पष्ट बोलते हैं योगी नाम अपी सर्वश्राम मद गतेन अंतरात्मना श्रद्धावान भजते योमाम श्रद्धा से जो मेरा भजन करता है मेरी भक्ती करता है भगवान बोलते हैं वो व्यक्ती बेस्ट योगी है जो भक्ती योगी है अभी कृष्टन ने बोल दिया तो आप और मैं क्यों बीच में टांगडाएं और जैसे मैंने बोला मार्ग सरल होना चाहिए तो भगवान को भी मालूम है ये लोग बहुत दुखी हैं अल्रेडी बड़े बड़े शहरों में रहते हैं समय नहीं है बिचारों के पास make it simple भगवान बोलते है भक्ती योग वो चीज है जो देखिए अगर आपको सीडी से जाना हो या लिफ्ट से जाना हो fast क्या है lift बोले भक्ती योग जो है वो लिफ्ट में है आप लिफ्ट में बैठ जाओ कब आप दस्वे माले पे पहुंच जाओगे समझेगा भी निए very fast very soon you are there सीडी में महनत लगेगा कर्म योग, ग्यान योग, ध्यान योग सब सीडी के समाने हैं ध्यान लगाने में कितना महनत लगता है मालू मैं बैठ के ध्यान लगाओ आदे लोग तो ध्यान में सोई जाते हैं मैं कभी-कभी गया हूँ meditation schools में लोग सोई पड़े होते हैं सीधे बैठे होते हैं आख बंद होती है थोड़ी देर बाद खराटे मारने की अवाज आ रही होती है इसलिए मैंने काफी लोग को mute रखा है कोई ना कोई तो इस समय खराटे मार ही रहा होगा I am sure ध्यान लगाने की शक्ती बहुत कंशोर है गती elevator विकोज जब हम ये session live करते हैं और 20 सो लोग बैटे होते हैं most तो attentive होते हैं लेकिन किसी ना किसी कोने में दो-तिन लोग होते हैं बिचारे थके हुएं काम से पूरा हफता काम करके आए हैं suddenly class के बीच में खराटे मारने की आवज आती है background special effects we want something which is easy fast गती होनी चाहिए ठक जाएंगे नहीं तो हम लोग और हमें क्या चाहिए पारिवारिक जीवन में संभव हो घर छोडने को मत बोलना I know one couple जिनको ये course करने को बोला लेकिन वो ये course करने को आए नहीं last three days में उनका डर है कि कहीं रिदे में वैराग्य ना आ जाए लेकिन हम किदर बूल रहे हैं हम तो बूल रहे हैं पारिवारिक जीवन में संभव है ये वो तो कोई-कोई लोग पारिवार को छोड़के सिंगल रहके परचार के लिए ये कारे करते हैं otherwise पारिवारिक जीवन में easily possible it's just a choice जिसे से हम डॉक्टर बन गए तो हमारे एक बैच में 120 लोग डॉक्टर बने लेकिन उसमें से कुछ लोग वापिस मेडिकल कॉलेज में टीचर बन गए उन्होंने सोचा हम हस्पतार में नोखरी नहीं करें या अपना हास्पिटल नहीं खोले तो अगर सौ डॉक्टर बने हैं उसमें से कुछ लोग टीचर बन गए बाकि सब के सब लोग मेडिकल प्रेक्टिस में प्रवेश किया उसी प्रकार से मैक्सिमुम लोग पारिवारिक जीवन में रहते हैं कुछ लोग सिंगल रहके टीचर का काम करते हैं विच इस ब्रह्मचारी आश्रम या सन्यास आश्रम प्रवेश पारिवारिक जीवन पॉसिबल वेरी मच पॉसिबल और अर्जुन का ही लेली जी ये भगवान ने गीता अर्जुन को क्यो सुनाए ताकि लोगों को दिखे कि गीता का पारण करने के लिए सन्यास लेने की जरूरत नहीं है अर्जुन की पतनी है, बच्चे है, परिवार है सब कुछ है, गीता सुनाए अर्जुन युद्भुमी में हैं, आप लोग अपने आफिस में हैं, अपने अपने कारेशेत्र में हैं, करते रहिए, जस्ट एड भक्ती भक्ती को एड कीजिए पारसी कम्यूनिटी को भारत में शिफ्ट होना था हमने एक कथा सुनी है, एक स्चोरी सुना है जब वो आए तो गुजरात के पर्टिकुलर सेक्शन में आए और उनको वहाँ की राजा ने मना कर दिया, बोले, यहाँ पर बहुत कावरिड हो जाएगा आपको जगा नहीं देंगे उन्होंने बोला, एक गिलास दूद लाओ गिलास दूद का भरा था उसमें उन्होंने एक चमच शक्कर डाल दिया गिलास में जगा नहीं थी लेकिन शक्कर डाल दिया, शक्कर दूद में कैसे मिल गई समझाई में तो दूद में जगा, गिलास में जगा नहीं थी दूद था, शक्कर के लिए एक्स्टा जगा की जुरुद भी नहीं पड़ी और शक्कर मिक्स भी हो गई तो पार्सी कम्यूनिटी के लीडर ने बोला देखो हम भी आपके समाज में ऐसे मिक्स हो जाएंगे आपको समझेगा भी नहीं और मिठास भी आ जाएगी ऐसा बोलके उन्होंने एक्जामपल दिया पुरानी बात है उसी प्रकार से भक्ती ऐसी है आप जो कारे करते रहो भक्ती एड करो जीवन और मिठा हो जाएगा और कुछ जीवन से बुराया निकालनी पड़ेंगी that's all वो भी अपने आप निकल जाएगी जब मिठास भरेगी तो कड़वाट अपने आप निकल जाएगी कोई बोलता है समय नहीं है मैं बोलता हूँ बहुत सिंपल है very simple समय नहीं है ना सिरफ पांच स्टेप समझ लो this is the take home message पांच स्टेप राइट डाउन, नोट डाउन, इन यूर हाट, अपने डायरी में पांच स्टेप आपको जीवन में करने है पहला स्टेप आपका तीन दिन में हो गया पहला स्टेप क्या है रोग को समझे और स्विकार करें हम इस जगत में क्या परिस्तितियों से गुजर रहे हैं और क्यों गुजर रहे हैं उसको समझ ले बिमार होते हैं तो पहले बिमारी को समझना पड़ता है हमने समझ लिया हमारी बिमारी क्या है जन्म, मृत्यू, जराव, आधी के चक्कर में फसे है आधी भाउतिक, आधियात्मिक, आधी दैविक में फसे है दूसरा स्टेप क्या है सही अस्पताल में जाए और spirituality किसी ने परश ने पूछा ये अध्यात्म है क्या simple शब्दों में अध्यात्म, आत्मा का original connection जो हम भटक गए हैं, भगवान से connection छूट गया है वो connection को पुनर स्थापित करना, that is अध्यात्म लोग उसको अलग अलग तरीके से समझाते हैं वर अंतिम लक्ष यही है और जैसे बिमारी के लिए अस्पताल जाते हैं, अध्यात्म के लिए हमारा अस्पताल क्या है? सही अस्पताल है, मंदिर देखे, यह भक्ति विदानता हॉस्पिटल की पिच्चर है, जिन हॉस्पिटल के तरफ से यह कोर्स आयोजन किया गया है मंबई में यह हॉस्पिटल है और हम वहाँ पे ऐसे बहुत सारे सेशन करते रहते हैं लेकिन हमारे लिए अस्पताल क्या है? मंदिर और कौंसा मंदिर? सिरफ जहां पर भगवान के विगरा हैं और हम जाके थोड़ा दान डाल देते हैं? No That is not the main purpose मंदिर का वो मकसद नहीं है कि एक मूर्ती की स्थापना करी और दान की पेटी डग दी No, आरती करा दी, पूजा करा दी No, वो तो बहुती प्राइमिरी चीज हो गए मंदिर का main definition क्या है? Education Temple is a place, University of Higher Education Temple वो जगा है जहां पर उच्विद्या जी जाती है Very important, please understand इसलिए प्रभुपाजी ने जब इसकौन के मंदिर बनाये तो पहले वहां पर Education Systems थापित की Courses थापित की, Exams रखे ताकि ये दूसरा चंदा एकत्र करने का Center ना बन जाए, यहां पर training होनी चाहिए और जो लोग मंदिर नहीं जा सकते घर को मंदिर बनाओ घर पे भगवान के विगरा होने चाहिए और साथी साथ घर पे Educational Discourses होने चाहिए अभी तो हम ये 300 लोग के लिए session कर रहे हैं, लेकिन कभी-कभी private sessions होते है private counseling होते है, private guidance अपने घर में ऐसे guidance sessions करो उससे फाइदा क्या होगा hospital क्या है मंदिर, मंदिर क्या है, जहां education दिया जाता है, फाइदा क्या होता है आप देखें, घर में जगड़े होते हैं अगर कोई TV देख रहा है तो मुझे ये channel देखना है घर में एक बच्चे के लिए phone लाओ, दूसरे बच्चे को phone चाहिए घर में एक बच्चे के लिए ये कपड़ा लाओ, उसको कपड़ा चाहिए अगर पिक्निक पे जाना तो एक बच्चा बोलता है मुझे नॉर्थ में जाना है, दूसरा बोलता है साॉथ में जाना है, जगड़ा होता है जिसे पानी में आप देख रहे हैं, रिपल्स पड़े हैं यहाँ पर यह सरकल है, इसका सेंटर कुछ और है यहाँ पर जो circle है उसका center कुछ और है और यह circle आपस में टकरा रहे है लेकिन अगर center एक हो जाए तो concentric circles बनते हैं और टकरा नहीं होता पूरी नदी में circles बन रहे हैं और आपस में टकरा नहीं रहे यहाँ पर देखेंगे छोटे-छोटे circle टकरा रहे है अगर पूरा समाज भगवान पे केंद्रित हो जाए पूरा परिवार भगवान पे केंद्रित हो जाए तो जगडे की तो बात ही नहीं है न तो मंदिर वो है जो हमें सिखाता है भगवान पे केंद्रित होना और तीसरा चीज है सही चिकित्सक की शरन लेना meet the right doctor और डॉक्टर कौन है हमारे केस में डॉक्टर होते हैं गुरू अगले फ्राइडे को हम लोग चर्चा करेंगे असली गुरू के लक्षन क्या है कोई बड़ी दाड़ी वाले बाबा गुरू नहीं होते गहुआ वस्तर पैना है तो गुरू नहीं होते एक शर्ट पैंट वाला घर में रहने वाला व्यक्ति आफिस में काम करने वाला व्यक्ति भी गुरू हो सकता है अगर उसके अंदर कुछ लक्षन है तो एक प्यूर लाइफस्टेल है उसका देरा सम टेन लक्षन आप सामने देख रहे हैं मैं अभी उसके डिटेल में नहीं जाऊंगा लेकिन वो गुरू जो हमें गाइडेंस दें ट्रें करें अपने अनुभव से वाट इस अर्ट डिरेक्शन टू टेक और चवता है प्रतिकूल चीजों का निशेध आप में से बहुत सारे लोग हास्पिटल गय होंगे तो डाक्टर ने बोला होगा ये मत खाये, वो मत खाये इसी प्रकार से अध्यात में बोलते हैं हम लोग भी बोलते हैं जब डॉक्टर बोलते हैं ये खाने से गला खराब होगा, ये खाने से ये बिमारी हो सकती है, पेट खराब हो सकता है, मत खाये, तो हमारे हाँ भी सिस्टम है, no meat eating, meat क्यों नहीं खाना, चर्चा हम डिटेल में कभी फ्रैडे को करेंगे, अभी तो नहीं कर सकते, समय नहीं है, intoxication, नशा नहीं करना, इसकॉन के भक्त चाय कॉफी भी नहीं पीते, very important, but चाय कॉफी बात की बात है, कम से कम, cigarette, सराब, इतियादी, ये सब तो छोड़ना चाहिए, जूत कृड़ा, जुआ खेलने की जो habits है, gambling, no gambling, and avoid the samband, extra marital relationships, illicit sexual affairs, this is prohibited, ये band है, ये वर्जित है, अपने विवाहिक रिष्टे को छोड़के किसी और से संबंद रखना, ये वर्जित है, और पांचवा चीज क्या है, डॉक्टर केवल ये नहीं बोलते कि ये मत खाओ, ये मत खाओ, डॉक्टर सही दवाई भी देते हैं, बोले खाना क्या है, that is very important, what to eat, ये भी बहुत important है, तो सही दवाई क्या है, उसमें चार चीजे हैं, बोलते हैं ना चार गोली खाओ, ये गोली दिन में तीन बार, ये गोली दिन में दो बार, अभी देखिए हमारे बॉटल पे एक दवाई पढ़ी है, या पे, सिरफ, ये सिरफ दिन में तीन ब चार चीजे होती हैं, ये लाल गोली है, ये पिली गोली है, यहाँ पे हैं, एसोसियेशन, बुक्स, डाइट, एंड चैंटिंग, एसोसियेशन क्या है, सत्संग, राइट एसोसियेशन, आप आज क्लास सुन रहे हैं, फोड़ी श्रद्धा बढ़ रही होगी, किसी ने अकवास है, तो श्रद्धा तूट जाएगी, एक तोते के यहाँ पे दो तोतों ने जनम लिया, जुडवे तोता, जो तोता बेचने वाला था, उसने एक तोता एक कसाई को बेच दिया, और एक तोता एक संस्कृत महाविद्याले में बेच दिया, एक साल बीच गया, तोत बेचने वाला वेक्ती वापिस उस शहर में आया, उसने सोचा, चलो देखता हूँ, उन दोनों तोतों की हालत क्या है, संस्कृत महाविद्याले में गया, वो तोता जोर-जोर से बोल रहा था, आए, आए, स्वागतम, आपके चरनों में प्रणाम, चरंसपर्ष, चरंसपर लेकिन दूसरा तोता जो था, जब उसके पास गए, वो भयानक से बयानक गालियां बकरा था, गंदी भाषा, गंदी लैंग्विज, क्यों, वो जिस संगत में रहता है, सिरफ हिमसा की बाते करता है, लेकिन दूसरा तोता जो संस्कृत महाविद्याले पंडितों के में रहता है, वो हमेशा मीठी बाते कर सुनता है, जैसा संग, स्पॉंज को जिसमें डुबाएंगे वैसी खुशबू आएगी, पर्फिम में डुबाएंगे वैसी चेतना, गंदगी में डुबाएंगे वैसी चेतना, keep yourself in the right association, हमने जो भी point बताया, आप उसका तोड़ दे ही नहीं सकते है, यो कि ये शास्तिरिक point है, लेकिन अगर कोई आपकी श्रदा तोड़ता है, क्योंकि आपका association बुरा है, otherwise in last three days there is not even a single point which you can refute, ऐसा कोई point नहीं है, जिससा कोई खंडन कर सके, कर ही नहीं सकते, open challenge to anyone. पुक्स, शास्त्र अध्यान, intelligence strong होगा, emotions अपने आप control में आ जाएंगे, जैसे एक रत है, सार्थी strong है, तो घोड़े control में आ जाते हैं, बुक्स जो हैं, बुद्धी को strong करती है, भगवत, गीता, इतियादी, शास्त्र पढ़ने चाहिए, भगवान का नाम जब करना इसके बारे में वर्नन करूँगा, लेकिन अभी डी पे वर्नन करता हूँ, डी क्या है, चलो, पहले हरी नाम पे ही ले ले लेते हैं हम लोग, एक नहीं कहीं शास्त्रों में, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे लिखा है नारायन समहिता, दूसरा शास्त्र है कली संतरन उपनिशद, तीसरा शास्त्र है श्रीमद भागवतम, श्री चरितन्य चरितामरित आदी लीला, ऐसे कहीं शास्त्र और विशेश रूप से भगवान शिफ पारवती जी को बोलते हैं, भगवान गनेश बोलते हैं इस बारे में, ये सब के सब भगवान हरी का नाम जब करने को बोलते हैं विशेश रूप से कल्यूग में, और उसमें भी कौंसा मंतर बोला गया है? आप सबसे विंतिया जहाँ जहाँ बैटे हैं हाथ जोड लीजिए, और धियान पूरवक बोलिए, तीन बार हमारे साथ, सभी शास्त्रों में बार-बार बोला गया मुंबई में हम देखते हैं लोग बहुत गनपती उच्षव मनाते हैं गनेश जी की आरती के बाद ये मंत्र का उच्चारन होता है कोई भी पूजा इस मंत्र उच्चारन से इस मंत्र के आश्रे के बिना complete नहीं होती कोई भी दान complete नहीं होता कोई भी यग्य कंप्लिट नहीं होता किसी को भी शास्त्र मालूम है तो वो बताएंगे इस नाम में कितनी महीमा है यह तरीका है भगवान से जुड़ने का किसी ने प्रशने पूछा कि कैसे मालूम चलेगा मैं सही सत्संग में हूँ की नहीं दवाई खाते हैं दवाई खाने से वो बिमारी चली जाए तो मतलब सवाई सही है उसी प्रकार से गीता के जो लक्षे हैं गीता में जो ग्यान दिया है जो असर अरजुन पे पढ़ रहा है जो प्रभाव अरजुन पे पढ़ रहा है वही प्रभाव हमारे जीवन में भी होता है अगर किसी सत्संग में जाने से भगवान पर श्रद्धा बढ़ती है, हरे कृष्ण महामंत्र में रूची पढ़ती है हमारे हिर्दे की positivity बढ़ती है, सकारात्मक विचार बढ़ते हैं तो वो सही association है लेकिन जो association हमें अपने लक्षे से दूर लेके जाती है, वो bad association है जिसको डॉक्टर बनना है, तो medical college की students के साथ बैठके पढ़ाई करो, प्रज़ना मिलेगी सत्संग से लक्षे प्राप्थ हो रहा है, सही सत्संग है इस प्रकार से, अंत में हरे कृष्ण महामंत्र की देखे कितनी महीमा है ये एक छोटा सा वीडियो है, वहां भारत की महीमा बता रहे हैं हरे कृष्ण महामंत्र के अधार पे प्रिष्ण मैं. अरे बोलो बोलो अमेरिका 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 हुआ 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 लंडन देखा पैरिस देखा लंडन देखा पैरिस देखा और देखा जापा, माइकल देखा, एल्विस देखा, सब देखा मेरी जान सारे जग में कहीं नहीं है दूसरा हिंदुस्तान दूसरा हिंदुस्तान, दूसरा हिंदुस्तान ये दुन्या एक दुलहन ये दुन्या एक दुलहन दुलहन के मात också ही बंदिया ये मेरा इंडिया ये मेरा इंडिया भारत भूमी ते हैले मनुष्य जन्म यार भारत जो है धर्म भूमी है और भारत में जन्म मिलना बहुती रेर है तो मैंने आपको बता दिया मनुष्य जन्म रेर है लेकिन भारत में जन्म तो और भी रेर है बहुती रेर है इसको गवाना नहीं चाहिए जो कि भारत में जो समस्कार मिलते हैं देखिए अगर मैं किसी विदेश में बताना पड़ेगा तो कृष्ण कौन है उस पर मेरे को बहुत ही कठी नहीं होगा बताने का किसीने नामी नहीं सुना लेकिन भारत में सबको छोटा मोटा लेकिन भारत का प्रावलम क्या है इतना कुछ सुन रखा है सिखाना मुश्किल हो जाता है भारत का प्रावलम वो है जैसे एक व्यक्ती दो लोग हरमोनियम सीखने के लिए गए तो एक व्यक्ति बोला मैं कुछ सीख की आया हूं दूसरा बोला मैं कुछ सीखने नहीं आया तो टीचर ने बोला जो कुछ सीख के नहीं आया है उसकी फीस पांच हजार और जो सीख की आया है उसकी फीस दस हजार वो बोला ऐसा क्यों क्योंकि बुला जो सीख किया है वो इतना अनाब शनाब सीख किया है पहले मुझे वो निकालना पड़ेगा फिर फ्रेश लिख सकता हूँ लेकिन जो अभी फ्रेश आ रहा है उसके लिए तो मैं फटा-फट लिख सकता हूँ असान हो जाएगा तो विदेशियों को सिखाना असान हो जाता है भारतियों को सिखाना बहुत कटिन हो जाता है तीन दिन कथा में बैटेंगे तालियां बजाएंगे मजा लेंगे बस टीवी बंद तो बुद्धी बंद तो कि इतने सारे चैनल खुले पड़े हैं क्या सही है क्या गलत है किसी ने प्रश्ण पूछा है कि positivity आती है लेकिन permanent नहीं रहती पता है हमारी विमारी क्या है हमें cancer है मांसिक रूप से cancer है और cancer जो होता है cancer एक कैकड़े की तरह है पकड़ के रखता है तो हमारी बुद्धी में जो बुरे समस्कार है वो पकड़ के रखें और cancer ठीक करने का आको मालू होगा बहुत समय लगता है कितना कीमो थेरेपी, रेडियो थेरेपी, बाल जड़ जाते हैं कितनी बिमारिया होती है, फिर ठीक होता है अरे मन का cancer ठीक करने के लिए time लगता है डॉक्टर के पास बार बार जाना पड़ता है एक strong association, कभी-कभी cancer patients का association होता है हमारे भक्ती विदानता hospital में cancer patients group है जहां पे हम lecture देते हैं केवल cancer patients को इसलिए हम सब को मानसिक cancer है जल्दी ठीक नहीं होता, धहरे रखिए time लगता है, जल्दी भी है लेकिन धहरे भी चाहिए it's not very slow, लेकिन धहरे चाहिए चमतकार कुछ नहीं होगा जीवन में इसलिए हम लोग यहां पे कोई false hope या कोई motivational कारेकरम करने नहीं आये कि एक घंटे के बाद आप लोग को बिल्कुल कंदुरुस लगेगा I am going to speak about realities हम reality के बारे में बात करें और लोग बोल रहे हैं कि हम Krishna का नाम किसी भी रूप में ले सकते हैं जयश्री Krishna, जयश्री राम very good, all the names are powerful यहां पे हम कली संतरन उपनिशद के माध्यम से बोल रहे हैं कली संतरन उपनिशद में Hare Krishna महामंदर की महीमा बताई है हमारा दो-तिन स्लाइड का और सेमिनार है फिर समाप करते हैं फिर प्रश्ण उतर ले लेंगे जो प्रश्ण है और D for diet शुद अहार खाना है और जो हार खाना है पहले भगवान को अरपन करना है नहीं तो लोग बोलते हैं non-veig खाने से अगर करमा लगता है तो vegetarian खाने से भी लगना चाहिए योगि vegetarian में भी तो हम लोग फलों को काटते हैं पीड़ा देते हैं सही बात है को अरपन कीजिए और भोजन मत खाईए प्रसाद खाईए इसलिए इसकॉन के मंदिरों में केवल अड़ू प्रसाद नहीं है बरफी प्रसाद नहीं है जो भी खाते हैं उसे प्रसाद बोलते हैं आप सामने देख रहे हैं हमारी प्रसाद की परिभाशा क्या है क्या आप बढ इसका आनंद ले रहे होंगे। और देखिए, मैसिज पे मैसिज आगे, खाने की बात सुनके, क्या आप बात है। ए, बी, सी, डी करेंगे, तो जितना हमारा negativity है, बहुत जल्दी washout हो जाएगा। बार-बार लोग पुछ रहे हैं, negativity washout नहीं होता, लेकिन हो रहा है ना। जो भी formula follow कर रहा है, हो रहा है। जो दवाई सही से ले रहा है, they are getting cured। एक cured patient आपके सामने बैटा है, getting cured। और देखिए, इसका इतना प्रभाव है, कि केवल भारत में नहीं। रशिया जैसी country में, मैंने सुना है, वहाँ इतनी ठंड रहती है, लोग पानी की जगा वोड़का पीते हैं। शरीर में गर्मी लाने के लिए शराब regular पीते रहते हैं। वाइन पीते हैं। लेकिन ऐसे लोग भी शुद शाकाहारी बनके भगवान का भजन में इतना आनंद ले रहे हैं। एक छोटा सा प्रदर्शन करूँगा इस वीडियो के मांद्यम से भी। लेकिन झाल वीडियो में टुद अप्रूद एकाहरी बनके भी। जकर शुद ऑाला की तोटे के लिए शराब का भी। श्राब लेकिन करूँगा ञें। प्रेसएं। आला की वीडियोका आनंद भी। प्रוצएंगा में रहते हैं। कर दो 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 अना कर दो झाल झाल तो ये हैं Happy Krishna devotees, Krishna के आनन्द से भरे हुए भाक्त और यहां से हमारा जो सेशन है समाप्त होता है उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो Hare Krishna बहुत बहुत धन्यवाद इतने सारे लोग हमारे साथ जुड़े रहे अंतिम समय तक और किसी के कुछ प्रशन है, चार-पांच प्रशन मैंने नोट करके रखे हैं, मैं प्रशन लेऊंगा अभी जो छोड़ना अभी जाना चाहते हैं बड़ जो लोग प्रशन उत्तर सुनना चाहते हैं मैं 15-20 मिन प्रशन उत्तर करूँगा अगर कोई पूछेगा तो एक प्रशन आ रहा है कि आप हमें समरी भेजिए, तो हम आपको सारे प्रेजेंटेशन का समरी कल तक हो सके तो भेज देंगे आपके वटसेप ग्रूप पे जो लोग इसके कोईडिनेटर, को होस्ट हैं आपसे विंती है कि वटसेप ग्रूप का लिंक चैट पे डाल दीजिए तो वो हम सब को दे देंगे चैट पे ताकि वटसेप ग्रूप पे सब जुड़े रहेंगे तो आप लोग को कुछ मेटीरल भेज सकते हैं Friday group का program भेज सकते हैं कल प्रशन उतर होगा तो आप प्रशन उतर में आ सकते हैं तो कृपया group में जुड़ जाएए that is very very important please I request the host Monica Mataji, Raas Bhakti Mataji and others whoever are there around please post the whatsapp link and in the meantime मैं प्रश्न लेता हूँ प्रश्न है किसी ने प्रश्न पूछा कौशल्या तो भगवान विश्नु के पास गई थी राम जी के पास नहीं गई कृष्न के पास नहीं गई तो कैसे बोल सकते हैं आप कृष्न भगवान है देखिए अगीन ये विश्य पूरा एक घंटे का डिसकेशन है हमारा most of the ग्यान TV से आता है या ऐसे sources से आता है जहां पर ग्यान प्रमानिता से नहीं बताया जाता या incomplete education दिया जाता है या फिर वो एक pocket dictionary है जहां complete information नहीं दिया तो इसकी ओपर पूरा information दे सकता हूँ मैं लेकिन separate session करेंगे कैसे कृष्ण विश्नु के source है विश्नु के अवतार नहीं है भगवान राम और विश्नु दोनों कृष्ण से ही प्रकट हो सकते हैं मैं बड़ी प्रमानिता से बोल सकता हूँ लेकिन इस दुनिया में बहुत विख्यात है कि विश्नु ही supreme है ऐसा विख्यात है उसका कारण क्या है मैं short में बताना चाहूँगा कभी-कभी बड़ी companyya होती है तो उसके जो top manager है हम उसको ही supreme मानते हैं हमेशा उससे मिलते हैं योंकि जो main company की owner है वो company में बैठते हैं नहीं वो तो किसी दूसरे देश में हमेशा पिकनिक ही करते रहते हैं तो क्योंकि हम top CEO को देखते हैं हमेशा वो busy है, phone पे है, email कर रहा है Instagram है, Facebook है तो हमको लगता यही top ऐसे ही अकसर विश्नु को top बता जाता है भगवान विश्नु को क्योंकि वही सृष्टी को manage कर रहे है और कृष्ण बांसुरी बजाते आनंद ले रहे हैं गोलोक विरिंदावन में वो तो picture में आते नहीं लेकिन वो कभी-कभी प्रकट होते है तो अग company में किसी को problem है तो company main owner के पास नहीं जाएंगे जो main manager है उसके पास जाएंगे तो कौशलया विश्नु के पास जाती है बाकी कृष्ण कभी-कभी mood हो तो आ जाते हैं और दर्शन देते हैं I am supreme शौट में उतर दिया मैंने हमारा एक channel है गवरंग प्रियेदास करके आप YouTube पे देख सकते हैं गवरंग प्रियेदास YouTube channel इसके recordings विगारा हम वहाँ पे upload कर देंगे आप वहाँ पे चाहिए तो subscribe कर सकते हैं that would be okay किसीने chat में लिखा तो मुझे याद आगया यह वाली बात और किसीने पुछा expectations के बारे में काफी लोग को यह प्रशन आ रहा है कि आप कितना भी बोलो expectation नहीं रखने का लेकिन expectation होता है so we will have a separate session on that because मैंने काफी कुछ इसके बारे में बताया है लेकिन फिर भी प्रशन आ रहे हैं तो हम expectations के उपर एक अलग से session लेंगे जरूर किसी ने बहुत अच्छा प्रशन पूछा परसो मैंने एक वीडियो दिखाया था कि पुनर जन्म में शरीर के उपर marks है किसी के सर पे चोट लगी पिछले जन्म में तो इस जन्म में भी वो mark है ऐसा कैसे शरीर तो नश्ट हो गया क्या होता है पिछले जन्म में जो शरीर को चोट लगी तो हमारे मन पे सदमा पहुचा बुद्धी पे सदमा पहुचा तो जब शरीर बदलता है तो केवल बहार का शरीर बदलता है लेकिन मन बुद्धी और अहंकार हमारे साथ जाता है इसलिए जो इच्छाएं पुराने जनम, पिछले जनम में अधूरी रह गई वो इस जनम में भी हमारे साथ वो इच्छाएं रहेंगी इसलिए कुछ-कुछ लोग देखो, बच्पन से ही बड़े अच्छे गायक होते हैं पांच साल की ओर में अच्छे गायक होते हैं गला बड़ा अच्छा होगा ऐसे ही मन को जो छोट लगी, कभी-कभी वो एक निशान के रूप में प्रकट हो सकता है सब के जीवन में ऐसा नहीं होता ये एक एक एक्जाम्पल है लाइक दैट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है कोई पूछ रहे हैं, पित्र पक्ष के बारे में बदाईए अभी मैं टच्छ नहीं करूँगा, वो बहुत लंबा टापिक है लंबा बाद में डिसक्स करें कभी फिर हम लो योगा लेडर आउसो इसे डिटेल टापिक किसी ने ऐसा प्रश्न पूछा है देखिए, पाँचवी क्लास का बच्चा भी पिएजडी कर सकता है दसवी का भी पिएजडी कर सकता है बारवी का भी पिएजडी कर सकता है सब कर सकते हैं लेकिन पाँचवी को पहले छटी में जाना पड़ेगा साथवी में, आठवी में, नवी में, दसवी, ग्यावी, बारवी. बारवी को सिधा graduation, post-graduation, PhD. सब कर सकते हैं. किसी को लंबा समय लगेगा, किसी को slow. तो जब प्रभुपाजी बोलते हैं कि सभी धर्म के लोग अपना धर्म फॉलो करके perfect कर सकते हैं, yes. जो जो जिस जिस लेवल पे है, वो next लेवल पे आएगा. और अगर कोई किसी भी धर्म का हिंदू, Muslim, Christian, Sikh जो भी है, अगर उसके हिर्दे में सच्ची भगवान की पुकार है, तो भगवान उसके हिर्दे में बैठे हुए, उसे सब गाइड करेंगे. और उसे परफेक्शन तक लेके जाएंगे. एक सच्चा डिजायर चाहिए, इगर्नेस चाहिए. बाकि सब भाई है. हम लोगों ने ये तिर्ख लगाया है, कोई दूसरा, कोई और तिर्ख लगाएगा. लेकिन ये सब भाई अच्छे नहें. कुछ लोग बोलते हैं, ये हमने जो माला पहनी है, कंठी माला. ये कंठी माला पहन लिया और तिर्ख लगा लिया, तो पक्की बाद भगवान के धाम जाएंगे. एक तरह से सही भी है लेकिन एक तरह से तिरक लगा लिया, कंटी माला लगा लिया लेकिन वक्ति भुर पापी है, उसका attitude बहुत खराब है वो वक्ति को भगवान शायद देखे भी ना लेकिन दूसरा वक्ति ना तो तिलक है, ना माला है लेकिन सही attitude है, भगवान पर श्रद्दा है, पुकार है, प्यूर लव है, भगवान उसको आश्रे देंगी. So it all depends on that. तो आपका जो एक question है, हर धर्म का व्यक्ति perfection पर आप कर सकता है by going to next classes. फिर यहाँ पर कुछ प्रशन आये हैं मेरे पास. आपने बताया कृष्ण जी के अवतार विष्णु जी हैं, उसके बारे में कुछ बतो एक्स्पेंग कर दिया आपको शॉट में. और देखिए, माताजी आपने जो चैट में वट्सेप ग्रूप दाला है, सबको पब्लिकली डाल दीजिए. You can type it to everyone. रासभक्ती माताजी, प्लीज पोस्ट इट टो एवरिवन, नट जस्ट तो में प्राइवेटली. ओके, लिखिए, बाकी कुछ प्रश्ण एक आदशी के बारे में आ रहे हैं. आज एक आदशी है, और एक आदशी को मैं एक आदशी को, आज एक आदशी है, बहुत महत्वपूर्ण है, भगवान कभी-कभी डिसकाउंट देते हैं. तो आप लोगों ने जो कथा सुनी, आज आज आपको ज़्यदा लाब मिला. एक आदशी का में लक्षे है, खाना कम खाईए, भजन ज़्यदा कीजिए, भगवान का नाम ज़्यदा लीजिए. तो एक आदशी आज आपका भाग्य है, मेरा भाग्य है कि हम सब इस कथा में जुड़े हैं आज के दिन, और लगभग इस समय तीन घंटा होने को आ रहा है, डेड़ बजे हमने कथा, समाप करना था एक चालीस, एक पंतालीस तक, उसके बाद प्रशन उतर किया, तीन घंट अदभुत दिव्य पुन्य कमाया, सधारन पुन्य नहीं कमाया, इतियादी है, कुछ लोग निरजल उपवास करते हैं, जो निरजल नहीं कर सकते हैं, फल खाते हैं, जो फल से नहीं जमता चलो, उपवास के बहुत सारे भोजन हैं, वो खा लेते हैं, आलू खाते हैं, सबजी खाते हैं, ऐसा, तो ऐसे बहुत बड़ा ग्यान है, लेकिन मै बोलोंगा अभी हम आगे नहीं चलेंगे क्योंकि maximum प्रश्ण जो आ रहे हैं वो detailed प्रश्ण है आपसे विनन्ती है जो प्रश्ण पूछना चाहते हैं कल आ सकते हैं session में 8 बजे कल शाम को 8 बजे और नहीं तो हम Friday को मिलेंगे अपना regular weekly session के लिए 8 to 9.30 every Friday इसी link पे जो link आपको भेजा है इसी link पे हम लोग activate कर देंगे and you can always join Thank you so much Hare Krishna Shrila Prabhupad की जै Shri Krishna Bhagawan की जै Shri Shri Radha Gopinath भगवान की जै Ekadashi Mahatme की जै Adhik Maas की जै और बतादू 18 September से लेकर 16 October तक बहुत ही महत्वपूर्ण अवदी है Adhik Maas Pushottam Maas जिनको उसके बारे में नहीं मालूम हमारे चैनल पे जाके Pushottam Maas का लेक्चर सुन सकते हैं गवरंग प्रियेदास YouTube चैनल पे जाके और उसमें बहुत महात्मे हैं भक्ति करने का और जो लोग भी Pushottam Maas कथा सुनना चाहते हैं हर Friday को हमारे साथ जुड़े रहिए जाए Hare Krishna Wish you all the best